हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो आज हम लोग अपने फोर्थ एपिसोड के अंदर बात करने वाले हैं PERMUTATION एंड COMBINATION और PROBABILITY से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आए थे उनके बारे में। So myself Tarachand, team math CLC Sikar. So चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन था, आ, 2020 का, ठीक है, वो कैसा था। तो इसमें देखिए आपको क्या दिया गया है कि let n will be greater than 2 be an integer, ठीक है, एन आपका 2 से बड़ा एक नंबर है और जो क्या है एक इंटीजर है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को पढ़ना बहुत अच्छे से होता है, ठीक है। पीएनसी के क्वेश्चन बहुत ईजी होता है आपके सामने, बस उसको ध्यान से पढ़ना होता है और समझना होता है, और साथ में उसकी जो लैंग्वेज जो होती है, ठीक है, उसका एक एक वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद में इसके कैलकुलेशन वगैरह में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, बहुत ईजिली सॉल्व हो जाते हैं। तो चलिए, let n be an integer, suppose that there are n metro station, ठीक है, किसी एक सिटी के अंदर एन मेट्रो स्टेशन है, in a city located along a circular path, ठीक है ना, और कहाँ पर है, एक सर्कुलर पाथ के ऊपर है, ठीक है। इसके बाद सर्कुलर पाथ के बाद each pair of station is connected by a straight track, ठीक है ना। अब यहाँ पर जितने भी स्टेशन है ना, उन सब स्टेशंस को इस तरीके से स्ट्रेट लाइन से ऐसे कनेक्ट किया गया है। जैसे ये इसके साथ कनेक्ट हो गया, ठीक है ना, ये इसके साथ कनेक्ट हो गया, ये इसके साथ कनेक्ट हो गया, ऐसे ये इसके साथ कनेक्ट हो गया, ये इसके साथ कनेक्ट हो गया, ऐसे सारों सब स्टेशंस को आपस में क्या कर दिया, कनेक्ट कर दिया है। क्लियर है। Further each pair of nearest station is connected by blue line. अब देखिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसके पास पास में जितने भी है ना वो सब ब्लू लाइन से कनेक्टेड है। जैसे ये है, ये आपका ब्लू लाइन से है, ठीक है ना, ये वाला ब्लू लाइन से है, ये वाला ब्लू लाइन से है, ठीक है। जो भी पास पास में जो भी दो पॉइंट्स है वो आपके किससे है, ब्लू लाइन से कनेक्टेड है। इसके बाद में where all remaining pair of stations are connected by red line. इसके अलावा जो है आपके सामने वो रेड लाइन है। जैसे फॉर एग्जांपल ये पहला और तीसरा पॉइंट है, ये दोनों पास पास में नहीं है, ठीक है, तो ये आपके सामने क्या है, रेड लाइन से कनेक्टेड है। ऐसे ये भी आपका रेड लाइन से कनेक्टेड होंगे, ऐसे जितने भी होंगे आपके सामने वो सारे रेड लाइन से कनेक्टेड है। चलिए, where all the remaining pair are station connected by red line, if the number of red lines is 99 time the number of blue line. जो रेड लाइन है आपके सामने वो 99 टाइम है आपकी ब्लू लाइंस की, ठीक है, then the value of n, तो हमें बताना है कि एन की वैल्यू क्या होगी। चलिए देख, देखते हैं। तो मान लेते हैं कि ये हमारा पहला स्टेशन है, ये दूसरा स्टेशन है, ये तीसरा स्टेशन है, ये चौथा स्टेशन है, और ऐसे चलते चलते आपके सामने यहाँ पर जब पहुंचोगे तो ये एनथ स्टेशन होगा, ठीक है। इसके पहले जो होगा वो एन माइनस वन स्टेशन होगा, ठीक है ना। ये भी इसके साथ में ऐसे कनेक्टेड होगा, ये भी कनेक्टेड होगा, ये भी कनेक्टेड होंगे, और ये आपस में भी ऐसे कनेक्टेड होंगे, है ना, सबके साथ जितने भी बनेंगे सब।
तो एक्चुअली अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा तो आपको दो चीज़ें दिखाई दे रही होगी यहाँ पर कि ये जो दो चीज़ें आपको ब्लू और रेड बोला गया है ना, ये क्या है आपके सामने। एक तो देखिए ये जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है यहाँ पर, क्वाड्रिलेटरल नहीं, ये जो पॉलीगन जो बन रहा है, ठीक है, इस पॉलीगन के अंदर जितनी भी साइड्स है ना वो सारी ब्लू लाइन से रिप्रेजेंटेड है, और जितने भी डायगनल्स है वो सब के सब आपके किससे रिप्रेजेंट है, वो सारे के सारे आपके रेड लाइन से रिप्रेजेंट है। और आप दोनों को बहुत इजीली काउंट कर सकते हो, ठीक है। देखिए जब भी आपको कोई भी एक लाइन सेलेक्ट करनी होती है, ठीक है, तो क्या करना होता है, कोई भी दो पॉइंट में से एक पॉइंट सेलेक्ट करना होता है। तो सबसे पहले अगर हम नंबर ऑफ डायगनल्स की अगर बात करें तो इसके अंदर नंबर ऑफ डायगनल्स कितने होंगे आपके सामने, सो नंबर ऑफ डायगनल्स होंगे आप एन सी टू, एन में से कोई भी दो लाइन सेलेक्ट कर लो, ठीक है। तो लेकिन जब भी आप एन में से कोई भी दो पॉइंट सेलेक्ट करके एक लाइन बनाओगे तो आपके सामने डायगनल्स भी आएगी और पॉलीगन की साइड्स भी आएगी। लेकिन एक पॉलीगन में एन साइड्स होती है तो उनमें से एन को सब्ट्रैक्ट कर दो तो जो पीछे जो बचेगी वो आपके सामने सिर्फ डायगनल्स बचेंगे। इसके अलावा आपके सामने जो ब्लू लाइंस है वो डायगनल्स, वो पॉलीगन्स की साइड्स को रिप्रेजेंट कर रही है, तो साइड्स हमारे सामने कितनी है वो हमें पता है, that will be equal to N. तो हमें दोनों चीज़ें पता चल गई है कि रेड लाइंस इतनी होगी और साथ में ही हमारे सामने जो हमारी ब्लू लाइंस है वो कितनी होगी, वो साइड्स के इक्वल होगी। बस अब हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि जो आपके सामने आपकी जो ये साइड्स है N C two minus N means जो रेड लाइन्स है, ठीक है, वो आपके सामने ब्लू लाइंस की 99 टाइम्स है। मीन्स आपको ये दिया गया है कि N C two minus N जो है वो किसके इक्वल है, वो 99 एन के इक्वल है। तो देखिए जैसे मैंने कहा था कि आपको इक्वेशंस को सॉल्व करने में कुछ बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी होती है, लेकिन आपको दिमाग बड़ा अच्छे से इस तरीके से हर क्वेश्चन में लगाना पड़ता है। चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करने से देखिए कितना आएगा, एन सी टू कितना होता है, N into N minus one by two, और एन को उधर ले गए तो ये बन गया हंड्रेड एन। एन की वैल्यू जीरो है नहीं तो एन को एन से काट दीजिए तो आपको मिलेगी N minus one will be equal to two hundred. So N की वैल्यू आ जाएगी टू जीरो वन, और यही आपका क्या है, आंसर है। तो आपका जो पहला ऑप्शन है यहाँ पर वो क्या है, सही आंसर है। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको इन पीएनसी के क्वेश्चनों को सॉल्व करना होता है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू। और क्वेश्चन नंबर टू में देखिए हमसे क्या पूछा गया है और किस तरीके से सॉल्व करना है उसको। क्वेश्चन नंबर टू जो है आपका वो PROBABILITY से है, जैसा हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। और PROBABILITY के अंदर भी आ, कौन सी PROBABILITY है यहाँ पर, ठीक है, हमारे सामने कंडीशनल PROBABILITY का फॉर्मूला यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले हम यहीं से स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। अगर हमें ये निकालना है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं probability of E two complement intersection E three complement intersection E one and divide by probability of E one.
ठीक है ना, ये हमें क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। लेकिन देखिए ये ऊपर वाली जो PROBABILITY है हमारे सामने E two intersection E three intersection E one, ये कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए हम यूज करेंगे अपने वेन डायग्राम का। PROBABILITY का क्वेश्चन जब भी आए, सेट थ्योरी का जब भी क्वेश्चन आए, सबसे ज़्यादा फोकस आपका वेन डायग्राम पे ही होना चाहिए, क्योंकि सबसे ईजिली आप क्वेश्चन को वहीं से समझ सकते हो। सो चलिए बात करते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने तीन सेट है, तो आपका जो वेन डायग्राम होगा वो कुछ इस टाइप का बनेगा। आपको तीन चीज़ों का इंटरसेक्शन निकालना है, तो सबसे पहले देखिए जो भी इंटरसेक्शन आता है वो तीनों का कॉमन पार्ट आता है। तो यहाँ पर E1 है तो आपका जो इंटरसेक्शन होगा इसके बाहर नहीं जाएगा, E1 के बाहर नहीं जाएगा। इसके बाद में E2 complement के साथ में इसका इंटरसेक्शन लेना है, मीन्स E2 को छोड़ना है, मीन्स इसमें से जो 2 वाला जो पार्ट है वो हट जाएगा, और E3 के कॉम्प्लीमेंट्स में से हटाना है, मीन्स E3 वाला जो पार्ट है वो हट जाएगा। तो जो रिमेनिंग पार्ट बचेगा हमारे पास में E1 में ये हट बचेगा, E2 वाला पार्ट से ये हट जाएगा और E3 से ये हट जाएंगे, तो दोनों पार्ट्स आपके सामने हट सकते हैं, हट जाएंगे। अब इसका हमारा यूज क्या होगा वेन डायग्राम को, वेन डायग्राम का यूज ये होगा कि हम यहाँ पर इस पे फॉर्मूला लगा सकते हैं। ठीक है, ये जो एक चीज है ना, इसको हम पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। देखिए हमें पता है कि ये PROBABILITY E1 से आ रही है, तो इसे हम लिख सकते हैं PROBABILITY ऑफ E1। इसी के साथ में इसमें से हम सब्ट्रैक्ट कर दें अगर PROBABILITY of E1 intersection E2, क्योंकि E1 में तो बहुत सारी PROBABILITY है, सिर्फ ये वाला पार्ट नहीं है जो अभी हमने डार्क किया है, उसमें तो ये वाला पार्ट भी आएगा, ठीक है, जो हमें नहीं चाहिए तो उसको हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया। अभी हमें एक पार्ट और सब्ट्रैक्ट करना है, और वो कौन सा, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट अभी बचा हुआ है, इसको सब्ट्रैक्ट, लेकिन सिर्फ इसको नहीं कर सकते, हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा E2 और E3 दोनों को, तो E2 intersection E3। लेकिन इसको जब पूरे को सब्ट्रैक्ट किया तो ये पार्ट आपका दोबारा सब्ट्रैक्ट हो गया, तो हमें इस पार्ट को ऐड करना पड़ेगा, लेकिन ये तीनों का इंटरसेक्शन है और जिसकी वैल्यू जीरो है तो इसको ऐड करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप चाहो तो यहाँ पर ऐड कर सकते हो, इसकी जो वैल्यू है वो जीरो है, ठीक है, इसलिए आ, वो पार्ट यहाँ पर रखा और divide by PROBABILITY of E one. बस इतना ही दिमाग लगाना था आपको क्वेश्चन में, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। बस हाँ, एक चीज़ और इसमें यूज होगी अभी, और वो क्या है, जो हमें पेयर वाइज इंडिपेंडेंट इवेंट्स जो दी गई है उससे हम क्या कर सकते हैं, PROBABILITY of E one by E one cancel out हो जाएगा, one minus PROBABILITY of E one intersection E two को लिख सकते हो PROBABILITY of E one into PROBABILITY of E two. क्यों? क्योंकि पेयर वाइज कैसी है ये, इंडिपेंडेंट, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो पेयर वाइज इंडिपेंडेंट इवेंट्स है। क्लियर? साथ में आपके सामने आ रहा है minus PROBABILITY of E two into PROBABILITY of E three divide by PROBABILITY of E one. अच्छा, ई वन और ई थ्री, ठीक है ना, यहाँ पर क्या था, ई टू नहीं है, यहाँ पर ई वन और ई थ्री था ना, वन और थ्री के साथ में हमने लिया था, ठीक है। चलिए ई वन से ई वन कट जाएगा, यहाँ पर भी ई वन से ई वन कट जाएगा, so one minus PROBABILITY of E two और minus PROBABILITY of E three.
ठीक है ना, ये पार्ट हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन देखिए अब हमें ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है क्योंकि किसी के अंदर वन नहीं है, तो इस वन को हम दो तरीके से रिमूव कर सकते हैं। या तो one minus P E two के साथ रिमूव कर सकते हैं, तो उसमें आएगा पी ई टू कॉम्प्लीमेंट, लेकिन उसके साथ में minus P E three complement नहीं है। अगर इस, इसको मैं कॉम्प्लीमेंट में कन्वर्ट कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, तो इसके साथ में ये प्लस के अंदर है और ई टू कॉम्प्लीमेंट और किसी में है नहीं, इसमें है लेकिन माइनस का है, तो यहाँ से हमें दिखाई दे रहा है माइनस का होगा नहीं प्लस का होगा। तो हम इस वन को इसके साथ में यूज करेंगे, तो इसके साथ में जब यूज करेंगे तो यहाँ से आएगा probability of E three complement minus probability of E two, और ऐसा ऑप्शन हमें जरूर दिया गया है। और ये ऑप्शन कौन सा है हमारा थर्ड ऑप्शन, और इस तरीके से हमारा तीसरा ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। और क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए हमें क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको एक डाइस के बारे में दिया गया है कि ये die thrown two time and the sum of the scores appearing on the die is observed to be multiple of four, then the conditional probability that the score four has appeared at least once is. देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हमें इसमें ये करना है, ठीक है, एक पेयर ऑफ डाइस को जब भी हम थ्रो करते हैं तो हम बिल्कुल क्वेश्चन को केस बना के कर लेते हैं क्योंकि इजीली हो जाता है, सारे केस काउंट हो जाते हैं। एक आपको दो डाइस को एक साथ थ्रो करना है और उनका जो स्कोर आ रहा है, ठीक है, उसको काउंट करना है, वो क्या होना चाहिए, फोर का मल्टीपल होना चाहिए। तो देखिए क्या क्या हो सकता है। सबसे पहला आपके सामने फोर का मल्टीपल फोर खुद हो सकता है, वन कॉमा थ्री और साथ में थ्री कॉमा वन, और इसके अलावा एक आपके सामने आ सकता है टू कॉमा टू, ठीक है, ये सब के सब फोर के मल्टीपल है। A die is thrown two time and the sum of the score appearing on the die is observed to a multiple of four, ठीक है ना, फोर का मल्टीपल होना चाहिए। इसके अलावा वो एट का एट भी हो सकता है सब, क्योंकि एट भी फोर का मल्टीपल होता है। तो एट आने के लिए क्या क्या केस हो सकते हैं, देखिए पहला नंबर टू, दूसरा सिक्स हो जाए, फिर ये थ्री हो जाए, ये फाइव हो जाए, फिर ये फोर हो जाए, ये फोर हो जाए, मिस ये चलता रहेगा आपका, ये फाइव हो जाए, ये थ्री हो जाए, और साथ में ये सिक्स हो जाए और ये टू हो जाए। तो ये आपके सामने सम एट के केस बन सकते हैं। इसके अलावा सम ट्वेल्व हो सकता है और सम ट्वेल्व का सिर्फ एक केस बन सकता है, that is six comma six. तो इस तरीके से हमारे सामने टोटल कितने केस आ रहे हैं, तीन दो पाँच छः सात आठ और एक नौ। टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने आ रहे हैं हमारे सामने, नाइन। अब क्या करना है, PROBABILITY क्या निकालनी है, then the conditional probability that the score four has appeared at least once is, ठीक है, इसमें से ऐसे कितने केस है जिसके अंदर कम से कम एक बार फोर आया है, और ऐसा सिर्फ एक ही केस है जिसमें एक बार नहीं दो बार फोर आया है, और एटलीस्ट वन कहा गया है, तो आपके पास में दो बार भी हो सकता है, और यही आपका आंसर है। सो आपका जो आंसर हो जाएगा that is one upon nine. Clear है बच्चों?
आ, इस तरीके से आपको सोचने हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। और क्वेश्चन नंबर फोर में देखिए हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपको दिया गया है the probability that a randomly chosen five digit number is made from exactly two digit each. ठीक है, आपको क्या करना है, एक पांच डिजिट का नंबर बनाना है जिसमें एग्जैक्टली दो डिजिट होने चाहिए। तो देखिए जब क्वेश्चन के अंदर इस टाइप से क्वेश्चन आता है, ठीक है, जिसके अंदर जीरो का इंक्लूनेशन इंक्लू, इंक्लूड करना होता है अगर हमें जीरो को, ठीक है, तो वहां पर आपको क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से करना होता है, क्योंकि जीरो आपका इन नंबर्स वाले जो क्वेश्चंस होते हैं ना, उसमें जो गड़बड़ करवाता है वो जीरो करवाता है। ठीक है, तो कैसे करना होता है, देखिए जीरो को हम अलग से ट्रीट करेंगे। पहले ये मान लेते हैं कि हमारा जो फाइव डिजिट का नंबर आ रहा है उसमें जीरो यूज हो रहा है, क्या जीरो काउंट हो रहा है, ये तो जीरो काउंट हो रहा है वो केस, और दूसरा वो केस जब हमारे पास में जीरो काउंट नहीं हो रहा है, मीन्स यहाँ पर जीरो का सिलेक्शन ही नहीं होगा और वहां पर जीरो का सिलेक्शन हो जाएगा। क्लियर है। अब देखिए जब जीरो का सिलेक्शन नहीं होगा तो आपके सामने पीछे नाइन डिजिट्स बचेंगे, उन नाइन में से आपको दो डिजिट सेलेक्ट करने होंगे। कितने? दो डिजिट। और जब जीरो का सिलेक्शन हो जाएगा तो जो पीछे जो नंबर्स बचेंगे उसमें से आपको एक नंबर सेलेक्ट करना है। क्यों? क्योंकि आपको टोटल दो नंबर चाहिए। जब जीरो का सिलेक्शन नहीं है तो दो नंबर सेलेक्ट कर लिए, बाकी जो नाइन डिजिट्स होते हैं, और जब जीरो का सिलेक्शन हो गया वहां पर हमने एक नंबर सेलेक्ट कर लिया, that is nine C one. अब देखिए हमें टू डिजिट का नंबर बनाना है, लेकिन दोनों डिजिट यूज होने चाहिए, ठीक है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ एक डिजिट यूज हो गया। तो देखिए जब हम फाइव डिजिट का नंबर बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है, तो जो क्योंकि एक डिजिट तो आपके पास में जीरो है और एक दूसरा जो डिजिट है वो कोई भी नंबर है हमारे पास में वन टू नाइन, तो पहली वाली पोजीशन पर तो उनमें से कोई सा भी एक नंबर आ सकता है। फिर जो रिमेनिंग जो नंबर्स है उसमें जीरो भी आ सकता है और जो हमने सेलेक्ट किया है उसमें से भी नंबर आ सकता है। तो इस तरीके से आपके सामने टू की पावर फोर नंबर्स बन सकते हैं। लेकिन देखिए इन two to the power four में से एक नंबर ऐसा भी होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में नाइन का सिलेक्शन हुआ तो इन सब जगह पर वो नाइन आ जाए, जबकि क्वेश्चन के अंदर हमें ऐसा बोला गया है कि हमारे सामने दोनों डिजिट्स यूज होने चाहिए, एग्जैक्टली टू डिजिट उसमें होने चाहिए। जैसे मैंने कहा था लैंग्वेज का बहुत बड़ा खेल होता है, तो यहाँ पर दोनों डिजिट्स आपके यूज नहीं हुए हैं, यहाँ पर तो एक डिजिट यूज हुआ है, तो ये एक नंबर इसमें से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। क्या सिर्फ एक ही केस होगा या और भी होगा? तो सिर्फ एक ही केस होगा, क्योंकि जो दूसरा डिजिट जीरो है वो तो आपका आएगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि पहली पोजीशन पर तो वैसे ही हमने एक ही नंबर लिया है यहाँ पर, ठीक है, और वहां पर तो आपके पास में नॉन जीरो नंबर ही आएगा, और अगर आगे वाले में जीरो आ गया तो वैसे भी दो जीरो हो गए, तो सिर्फ एक केस यहाँ पर आपका सब्ट्रैक्ट होगा और नौ तरीके से आप उसको सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये आपके पहला केस कंप्लीट हो गया है।
ऐसे ही दूसरे वाले को करना है। दूसरे वाले के अंदर पाँच डिजिट्स का नंबर बनाएँगे तो आपके सामने कितने डिजिट्स है, नाइन डिजिट्स है। नाइन में से दो आपने सेलेक्ट कर लिए हैं तो अब आपके सामने दो डिजिट्स आ गए हैं। तो किसी भी पोजीशन के ऊपर आपके सामने दो दो नंबर्स आ सकते हैं। तो टोटल इस तरीके से आपके सामने आ जाएँगे two to the power five यानी कि थर्टी टू। लेकिन इन थर्टी टू के अंदर फिर से देखिए वापस आपके ने, क्योंकि इस बार दोनों नंबर नॉन जीरो है तो दो नंबर सेलेक्ट हुए, जैसे फॉर एग्जांपल सेवन और थ्री, तो हमें कौन से दो केस सेपरेट करने हैं। एक बार जब सब जगह पे सेवन आ रहा है और एक जब सब जगह पर कितना आ रहा है हमारे सामने थ्री आ रहा है, ये दोनों केस हमें नहीं चाहिए तो इन दोनों को सेपरेट कर दिया तो यहाँ से आपके सामने आ जाएगा थर्टी। और यहाँ पर नाइन सी टू है तो इसको किस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन सी टू के साथ। क्लियर है? तो ये हो गया आपके सामने दूसरे वाला। अब आपको क्या बोला गया है, then the probability that the randomly chosen five digit number is made from the exactly two digits. तो इसकी PROBABILITY क्या होगी, तो देखिए टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने होंगे। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स निकालने के लिए पहली वाली पोजीशंस पर नाइन डिजिट्स और बाकी सब के ऊपर आपके पास में दस में से कुछ भी आ सकता है। ये तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स हो गए। पहली पोजीशंस पर टोटल में भी नाइन आएगा क्योंकि टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स भी निकालोगे तो उसमें भी आप ये देखोगे पाँच डिजिट का नंबर तो बनना ही चाहिए, तो पहली वाली पोजीशंस पर तो जीरो नहीं आ सकता। इसके बाद में इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा नाइन इंटू टू की power four, sixteen minus one that is fifteen, और साथ में आएगा यहाँ पर आपके सामने plus thirty into nine C two that is nine into eight divide by two. इसको सोल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए टेन की पावर फोर आपको रखना है तो सिर्फ नाइन को कैंसिल आउट कर दीजिए, और नाइन को कैंसिल आउट करने के बाद में आपके सामने कितना आ रहा है, आपके सामने आएगा one twenty plus fifteen that is one thirty five divide by ten to the power four, और यही आपका आंसर है। One thirty five divide by ten to the power four आपका कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन। नंबर्स वाले क्वेश्चंस के अंदर अगेन फिर से कह रहा हूं कि जो मेन आपको ध्यान रखने वाली चीज होती है वो होता है जीरो, ठीक है ना। जीरो को आपको पूरा अच्छे से ध्यान रखना होता है, ठीक है। अगर उसको आपने सही से ट्रीट कर लिया फिर क्वेश्चंस ये सिंपल्स होते हैं, ठीक है, आपको इसके अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए हमसे क्या पूछा गया है, देखते हैं। सो, एक सर्वे के अंदर 63% of the people in a city read newspaper A, ठीक है, एक शहर के अंदर तिरसठ परसेंट लोग न्यूज़पेपर ए पढ़ते हैं और 76% read newspaper B. If X percent of the people read both the newspapers then the possible values of X can be. तो पॉसिबल वैल्यूज क्या हो सकती है एक्स की, देखिए आते हैं वेन डायग्राम पे।
ये हमारा वेन डायग्राम। सबसे पहले वेन डायग्राम के अंदर इंटरसेक्शन वाले पार्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये है एक्स, तो ये सिटी ए मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं, तो यहाँ पर है 76 माइनस एक्स और यहाँ पर हो जाएगा आपके सामने 63, अच्छा इधर 63 है, 63 माइनस एक्स और इधर है 76 माइनस एक्स। क्लियर? ये सिटी बी के अंदर 76 माइनस एक्स। तो पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स बतानी है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर ए यूनियन बी की बात करें तो ए यूनियन बी कितना होगा, ए यूनियन बी की जो वैल्यू होगी वो होगी आपकी 63 minus x plus x plus 76 minus x. तो देखिए एक एक्स से एक एक्स कट जाएगा और ये हमें पता होता है, देखिए ए यूनियन बी जो होता है ना वो किससे बड़ा होता है और किससे छोटा होता है। ए यूनियन बी क्योंकि यहाँ पर परसेंटेज की बात चल रही है तो यूनियन जो आपका यूनिवर्सल सेट होगा वो किसके इक्वल होगा, 100% के, तो ए यूनियन बी उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। क्लियर है? और इसकी मिनिमम आपके सामने ए यूनियन बी की वैल्यू क्या हो सकती है, तो मिनिमम वैल्यू होती है आपका जो बड़े वाला जो सेट होता है ना उसके इक्वलेंट, क्योंकि उससे कम यूनियन नहीं हो सकता, क्योंकि यूनियन के अंदर आपके पास में छोटे वाला पार्ट पूरा उस बड़े वाले के अंदर आ सकता है, लेकिन बड़े वाले पार्ट को आप गायब नहीं कर सकते, तो मिनिमम वैल्यू हो सकती है 76। और यहीं से देखिए हम x की वैल्यूज निकालेंगे तो यहाँ से हमें मिलेगा 76, ए यूनियन बी कितना है 63 plus 76 minus x will be less than और इक्वल टू 100। इधर जब देखेंगे तो 76 कैंसिल आउट हो जाएगा, सो माइनस सिक्सटी माइनस एक्स, और इधर जब लेके आएंगे तो पूरा इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी नाइन। तो यहाँ से आपको x के का जो इंटरवल मिलेगा वो मिलेगा 39 से लेकर के 63 के बीच में। और आपसे यही क्वेश्चन में पूछा गया है कि x की वैल्यू क्या हो सकती है, तो इस इंटरवल में जो नंबर आ रहा है वो आपका आंसर होगा। 29 नहीं आ रहा, 55 आ रहा है, that means that will be the answer possible. 65 नहीं आ रहा है, 37 नहीं आ रहा है, सो ओनली 55 है, ठीक है। और 55 के अलावा भी अगर कोई भी ऑप्शन नंबर होता है इसके बीच में से तो वो भी आपका सही आंसर था। बट क्योंकि सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस आते हैं JEE Main में, तो ऐसा आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन दिया जाएगा जो इस इंट्रो जो आपके आंसर्स में आएगा। तो इस तरीके से इसका जो सही आंसर है वो कौन सा आंसर है हमारा, सेकेंड ऑप्शन। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 6। और क्वेश्चन नंबर 6 में देखिए हमसे क्या बोला गया है और क्या पूछा गया है, क्या दिया गया है क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में आपको दिया है यहाँ पर कि in a game Two player A and B take turn in the throwing a pair of fair dice starting with player A and total of score on the two dice in each throw is noted. ठीक है, दो लोग हैं ए और बी, एक डाइस को थ्रो कर रहे हैं, एक नहीं एक पेयर ऑफ डाइस को थ्रो कर रहे हैं, ठीक है, और उसके ऊपर जो भी सम आ रहा है उसको नोट कर रहे हैं। A win the game if the throw a total of six before B. ठीक है ना, एक गेम तब जीतता है जब सम सिक्स आ जाए आपके सामने बी से पहले, ठीक है ना, बी से पहले अगर उसके ऊपर सम सिक्स आ जाता है तो ए जीत जाता है। ऐसे ही आपके सामने बी तब जीतता है जब उसके पास में सम सेवन ए से पहले आ जाए तो बी जीत जाता है, वो बी के जीतने की पॉसिबिलिटी है। तो आपको ये बताना है कि the then the probability of A winning the game, तो इसकी क्या PROBABILITY होगी कि ए गेम जीत रहा है, ठीक है ना। तो देखिए क्या हो सकता है, इसकी ये होगी PROBABILITY कि सबसे पहले तो आपके सामने पहली बार में ही क्या हो जाए, ठीक है ना, ए के पास में सम सिक्स आ जाए पहली ही बार में, ठीक है ना, मतलब बी का नंबर ही नहीं आया, सीधा उसके पास में आ गया। अब ऐसा हो सकता है कि आपके सामने ए को जिताने का ये केस भी हो सकता है कि इसके पास में तो सिक्स नहीं आया, लेकिन क्योंकि हमें जिताना किसको, ए को ही जिताना है, तो हमारे सामने क्या होना चाहिए, ठीक है ना, बी के पास में भी क्या नहीं आना चाहिए, सेवन नहीं आना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में तीसरा जब टर्न आए तो इसके पास में सिक्स आ जाए। ऐसे ही आपके सामने पांच टर्न आ जाए, ठीक है ना, ए के पास में भी नहीं आया, बी के पास में भी, फिर दोबारा ए के पास नहीं आया, बी के पास में भी नहीं आया, फिर ए के पास में आ जाए। तो ऐसे ही आपके सामने पांच केस आ जाए, P six bar, P seven bar, फिर वापस पी सिक्स बार, फिर पी सेवन बार, कुछ नहीं आना चाहिए क्योंकि ए तो तभी जीतेगा ना जब आपके सामने बी का पास में सेवन ना आए, क्योंकि बी के पास सेवन आ गया अगर बाई चांस यहाँ पर, ठीक है, तब तो बी जीत जाएगा, जबकि हमें जिताना किसको है, ए को जिताना है, हमारी इच्छा है कि ए जीते। तो चलिए अब कैसे जीतेगा ए, तो सम सिक्स आने के क्या चांस हो सकते हैं, तो सम सिक्स आने के चांस होते हैं वन फाइव से लेकर के फाइव वन तक, तो टोटल पांच केस होते हैं, तो इसकी PROBABILITY होती है फाइव बाई सिक्स, ठीक है ना। PROBABILITY ऑफ सिक्स का क्या मीनिंग हो गया, फाइव बाई सिक्स नहीं thirty six, five by thirty six, total outcome कितने होंगे थर्टी सिक्स। ऐसे सेवन कब आएगा, सेवन आएगा वन कोमा सिक्स से लेकर के आपके सामने सिक्स कोमा वन तक कोई भी नंबर आ जाए, ठीक है ना, पेयर वाइज, तो टोटल छह केस होंगे, तो PROBABILITY ऑफ सेवन जो होगा वो कितना हो जाएगा आपके सामने, वो हो जाएगा सिक्स बाई थर्टी सिक्स। तो यहाँ पर पुट कर दीजिए, तो देखिए five by thirty six plus यहाँ पर आएगा कितना, thirty one by thirty six, six नहीं आना चाहिए, तो सिक्स आने की PROBABILITY अगर ये है तो नहीं आने की क्या हो जाएगी, जो रिमेनिंग केस है थर्टी वन, सेवन नहीं आना चाहिए थर्टी बाई थर्टी सिक्स, और वापस ये आ जाए सिक्स आ जाए, that is five by thirty six, plus six ना आए thirty one by thirty six, seven ना आए थर्टी बाई थर्टी सिक्स, वापिस सिक्स ना आए thirty one by thirty six, वापिस सेवन ना आए थर्टी बाई थर्टी सिक्स, और अब की बार सिक्स आ जाए तो फाइव बाई थर्टी सिक्स। और ऐसा चलता रहेगा कब तक, इनफाइनाइट तक, ठीक है। कितने भी टर्न तक आप उनको खिला सकते हो, बस ध्यान ये रखें कि बस चाहे ए के पास में सिक्स नहीं आ रहा है तो सेवन बी के पास में भी सेवन नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर बी के पास पहले सेवन आ गया तब तो बी जीत जाएगा, और हम चाहते हैं कि ए जीते, तो इनफाइनाइट तक चलाते रहिए, लेकिन बस बी के पास में ध्यान रखें सेवन नहीं आना चाहिए। क्लियर? तो यहाँ पर आपके सामने एक इनफाइनाइट जीपी बनेगी, और इस जीपी को जब हम सोल्व करेंगे तो देखिए इसकी जो पहली टर्म है वो कितनी है, इसकी फर्स्ट टर्म है हमारे सामने फाइव बाई थर्टी सिक्स, और इसका जो कॉमन रेशियो होगा, ठीक है, वो होगा इन दोनों टर्म का रेशियो, ठीक है। तो इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए हमारा आंसर कितना आएगा। तो इसको मैं मिटा रहा हूँ, आप लोग यहाँ पर देख ले एक बार, मैं यहाँ पर ऊपर लिख देता हूँ ए और आर को, ठीक है, ताकि हम नीचे यूज करें उसको। ए की वैल्यू है हमारे सामने, फर्स्ट टर्म है फाइव बाई थर्टी सिक्स, और कॉमन रेशियो कितना है, कॉमन रेशियो है हमारे पास में थर्टी वन इंटू थर्टी और divide by thirty six into thirty six, ठीक है। और यहाँ पर हम इनफाइनाइट जीपी का फॉर्मूला लगाएंगे और हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। डेटा थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन देखिए हम कैलकुलेशन इस तरीके से करेंगे तो इसका सम आएगा A upon one minus R. A की वैल्यू कितनी है five by thirty six, one minus R, तो देखिए इधर आएगा thirty six into thirty six minus thirty one into thirty, LCM लेने के बाद divide by thirty six into thirty six. तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ से थर्टी सिक्स से थर्टी सिक्स चला जाएगा, ठीक है, और इसके अलावा जो बाकी जो नंबर्स बचे हैं हमारे सामने, ठीक है, अगर हम उसको सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए कितना आएगा। इसको सिक्स से डिवाइड कर दो तो सिक्स से ये चला जाएगा फाइव टाइम, ये सिक्स से चला जाएगा सिक्स टाइम, और ये भी चला जाएगा सिक्स टाइम। एक सिक्स ऊपर आ जाएगा तो ऊपर आ जाएगा सिक्स इंटू फाइव थर्टी, और नीचे आएगा six thirty six into six, there will be two one six minus thirty one into five, there will be five into fifteen, ठीक है। इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखिए आपके सामने आ रहा है थर्टी डिवाइड बाई सिक्सटी वन, ठीक है। और ऐसा हमारे पास में कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन है, और यही हमारा क्या है, सही आंसर है। क्लियर है? तो देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये भी, ठीक है। आ, काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स यूज हो रहे थे, जीपी तक तक यूज हो गई है, ठीक है। तो आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए हमारा question number seven. Question number seven में देखिए आपको क्या दिया गया है, अगेन ये हमने जो पीछे क्वेश्चन किया था बिल्कुल उसी टाइप का है, ठीक है। इसके अंदर आपको कुछ बहुत ज़्यादा अब दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। आ, दो सेट लेने हैं आपको, पहले में 73 है, दूसरे के अंदर 65 है, और दोनों के अंदर कॉमन x है, तो यहाँ पर हो जाएगा 73 माइनस एक्स, और यहाँ पर हो जाएगा आपके सामने 65 माइनस एक्स।
वही आपको इनका यूनियन निकालना है, तो P of A union B, A और बी ही नाम दे देते हैं दोनों सेट्स को, पहले को ए और दूसरे को बी। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके सामने 73 प्लस 65 माइनस एक्स, और वापस वही इनइक्वलिटी, इसकी जो वैल्यू है वो कहाँ से कहाँ हो सकती है, क्योंकि परसेंटेज में बात चल रही है तो इधर 100 और इधर जो बड़ा नंबर है उसके इक्वलेंट। तो यहाँ से कितना आएगा देखिए, 73 और साथ में 65 था, तो 73 कट के माइनस सिक्सटी फाइव, इधर माइनस एक्स और इधर कितना आएगा देखिए, hundred minus five into three eight, six into six twelve plus one, one thirty eight. तो एक्स की वैल्यू आ गई आपकी 38 से लेके 65 के बीच, ये आपके सामने एक्स हो सकता है। अब इसमें आपको क्वेश्चन में ये पूछा है कि then x can not be, तो एक्स का वैल्यू क्या नहीं हो सकता। तो देखिए इसके बाहर जो है ना वो आपका आंसर आएगा इस बार, तो इस बार आपका आंसर होगा 36, ठीक है ना। 63 भी इसके अंदर आएगा, 54 भी इसके अंदर आएगा और 38 भी, क्योंकि इक्वल टू का साइन है इसी के अंदर आएगा। तो आपका जो सही आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर थर्ड वन हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 8। ये क्वेश्चन तो पीछे हमने कर लिया था, ठीक है, इसलिए हमारे को थोड़ा सा जल्दी हो गया। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और that is question number 8। Question number 8 में देखिए आपको क्या बोला गया है कि there are 3 sections in a question paper and each section contain 5 question. देखिए 3 सेक्शन है, पहला सेक्शन, दूसरा सेक्शन और तीसरा सेक्शन, और सबके अंदर 5-5 क्वेश्चन है। इसमें भी 5 है, इसमें भी 5 है और इसमें भी 5 है। Clear? Each section contain 5 question. A candidate has to answer a total of 5 question. कोई एक कैंडिडेट है जो टोटल 5 क्वेश्चंस का आंसर दे रहा है, choosing at least one of one question from each section. अब देखिए सब में से कम से कम एक लेते हुए अगर टोटल 5 करने हैं तो देखिए क्या कर सकते हैं। जैसे पहले वाला अगर एक कर रहा है, ये एक कर रहा है, तो ये कितने करेगा, 3। इसी के साथ में इसको अभी कांस्टेंट ही रखते हैं और इसमें चेंजेस करते हैं, तो ऐसा हो सकता है कि इधर 2 2 हो जाए, इधर एक है इसके पास में 3 हो जाए और इस वाले सेक्शन में से एक कर दे। अब पहले वाले को बढ़ाते हैं क्योंकि इसमें जो पॉसिबिलिटीज थी हमने सारी करके देख ली। अब इसको हमने 2 कर दिया और इसको 1 रखा तो 3 हो गए, तो इसके पास में 2 ऑप्शन, इसको 2 रखा, अब इसके पास में 2, ये 2 कर दे तो इसके पास में एक ऑप्शन। तो इसमें भी जब पहले वाला 2 कर रहा है तब भी सारे ऑप्शंस आ चुके हैं। ऐसे ही जब पहले वाला 3 करेगा तो इसको 1 दिया तो इसके पास में 1 बचा, तो सिर्फ एक ही ऑप्शन। तो ये आपके सामने टोटल पॉसिबिलिटीज बन सकती है जिससे आप 5 क्वेश्चन सॉल्व करवा सकते हैं और हर सेक्शन में से आपका एक क्वेश्चन सेलेक्ट हो जाए। इसके बाद Then the number of ways in which the candidate can choose choose the question. तो मिस आपको यही काउंटिंग करनी है। तो अब इसका आंसर सिक्स नहीं होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक क्वेश्चन तो सॉल्व कर रहा है लेकिन उसके पास ऑप्शन तो पांच है ना। तो देखिए, और सभी के अंदर इक्वल पॉसिबिलिटीज है। तो देखिए हम इन के, इस वाले केस को one one three, one one, one three one और थ्री वन वन इन सबको एक साथ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको करना क्या है, सबके अंदर इक्वल नंबर ऑफ केसेज है, इसलिए एक साथ कर सकते हैं। अगर डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन होते तो फिर हम अलग-अलग ही सॉल्व करते, बट क्योंकि अभी तीनों में सेम है क्वेश्चन तो हम एक साथ कर सकते हैं। एक में आपको तीन सेलेक्ट करने हैं, एक सेक्शन में से एक करना है और एक में से एक करना है। तो थ्री टाइम आपको क्या करना है, सिलेक्शंस करने हैं, एक सेक्शन में से एक क्वेश्चन का, दूसरे में से भी एक का और तीसरे में से तीन क्वेश्चन का। थ्री से मल्टीप्लाई क्यों किया? क्योंकि तीनों केस के अंदर ऐसा ही होगा। इसी के साथ देखिए बाकी जो तीन केस है उसमें भी एक, एक जैसा है, एक दो दो एक, टू टू वन और इसके अंदर भी टू टू वन। तो थ्री टाइम दो में से आपको दो दो करने हैं और एक में से एक करना है, five C two, five C two into five C one. बस यही आपका आंसर है। इन दोनों को ऐड कर दीजिए, इन दोनों को ऐड करने से जो आंसर आ रहा है वो आपका करेक्ट आंसर है। तो सॉल्व करते हैं पहले, five into five there will be twenty five और ट्वेंटी फाइव यहाँ से आएगा ten, so there will be two fifty into three plus three into यहाँ से आएगा फाइव सी टू टेन होता है, so ten into ten into five, so there will be five hundred. तो आपका जो टोटल आंसर आएगा वो आएगा fifteen hundred plus seven fifty, that is two two five zero. और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन, जो कि हमारा क्या है, सही आंसर है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए हमसे क्या बोला गया है और क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर आपको दिया गया है कि let A denotes the event that a six digit integer form by zero one two three four five six without repetition be divisible by three, then the probability of event A is equal to. ठीक है, तो इसकी PROBABILITY क्या होगी? तो देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पर एक सिक्स डिजिट का नंबर बनाना है। ठीक है, ये तो आपके सामने क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, और फेवरेबल आउटकम्स क्या हो जाएंगे कि इसमें से आपको सिक्स डिजिट का नंबर ऐसा बनाना है जिससे आपके सामने क्या हो जाए, वो थ्री से डिविजिबल हो जाए। तो देखिए थ्री से डिविजिबिलिटी अगर चाहिए और सिक्स डिजिट है आपके पास में, तो सबसे पहले तो तीन डिजिट्स ऐसे लीजिए जिसके अंदर आपके सामने क्या हो जाए, थ्री से डिविजिबिलिटी आ जाए। तो एक तो ये वाला केस हो सकता है one two three four five six, क्योंकि छह डिजिट आपको लेने ही लेने हैं।
अब इसके अंदर आपको एक ऐसी पॉसिबिलिटीज है कि जीरो का इंसर्शन करना है, लेकिन जीरो का इंसर्शन आप सिर्फ दो जगह पे कर सकते हो, या तो थ्री की जगह पे और या सिक्स की जगह पर। क्यों? क्योंकि बाकी जगह पर अगर करेंगे तो फिर थ्री से डिविजिबल नहीं आएगा। तो या तो one two zero four five six अगर आपका केस बन सकता है, और या फिर ऐसा हो सकता है कि one two three four five comma zero वाला केस बन सकता है। इन तीन के अलावा आपके सामने कोई चौथा केस नहीं होगा जिसके अंदर आपके छह डिजिट्स का सिलेक्शन हो जाए और वो नंबर आपका थ्री से डिविजिबल हो जाए। आप करके देख सकते हैं, और कोई पॉसिबिलिटीज नहीं है। अब यहाँ से फेवरेबल आउटकम्स कैसे निकालेंगे, तो इन छह डिजिट से टोटल छह डिजिट के कितने नंबर्स बनेंगे, सिक्स फैक्टोरियल। इनसे कितने बनेंगे, फाइव इंटू फाइव फैक्टोरियल, क्योंकि पहली पोजीशंस पर जीरो नहीं आ सकता, और ऐसे ही अगले केस में भी five upon five factorial divide by total six digit का आपको नंबर बनाना है, तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स में पहली पोजीशंस पे जीरो नहीं आएगा तो सिक्स, और बाकी जो पांच पोजीशंस है उस पर छह में से करेंगे तो वो आ जाएगा आपके पास में सिक्स फैक्टोरियल। तो ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं, फाइव फैक्टोरियल सब में आ रहा है उसको काट देते हैं, तो ऊपर आएगा सिक्स प्लस फाइव फैक्टोरियल कट जाएगा, फाइव प्लस यहाँ से भी फाइव फैक्टोरियल कट जाएगा, डिवाइड बाई सिक्स इंटू सिक्स, और बाकी पार्ट आपका कैंसिल आउट हो चुका है। तो आपका आंसर आ रहा है सिक्सटीन डिवाइड बाई थर्टी सिक्स। इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारा आंसर आएगा जी फोर बाई नाइन, फोर से ये डिवाइड हो जाएगा और हमारा पहला जो आंसर है वो क्या है, सही आंसर है। क्लियर है? देखिए किस तरीके से हम क्वेश्चनों को सॉल्व कर रहे हैं, कितने इतना इजीली कैसे सॉल्व कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हम ध्यान से कर रहे हैं एक एक चीज़ को कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पर पॉसिबिलिटीज आ सकती है, उनको यूज करते हुए PROBABILITY निकाल रहे हैं। तो हम दो चीज़ें कर रहे हैं, फेवरेबल आउटकम और टोटल आउटकम कर रहे हैं। और पीएनसी का अगर क्वेश्चन है तो उसके अंदर हमारा सिम, सिंपल एक चीज़ हम काउंटिंग कर रहे हैं कि किस तरीके से जो कॉन्सेप्ट्स पीएनसी में होते हैं उन्हीं को लगाते हुए हम हर क्वेश्चन को सॉल्व करते जा रहे हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। और क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए हमें क्या दिया गया है। यहाँ पर आपको दिया गया है कि two families with three members each and one family with four member. देखिए एक दो परिवार तो ऐसे हैं जिसके अंदर क्या है आपके सामने तीन मेंबर है, और एक परिवार ऐसा है जिसके अंदर आपके सामने क्या है चार मेंबर है। ठीक है ना, तीन फैमिलीज है जिसके अंदर दो के अंदर तो तीन तीन लोग हैं और एक के अंदर कितने हैं, चार लोग हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Are be seated in a row, इन दस लोगों को आपको एक रो में बिठाना है। In how many ways can they be seated, ये कितने तरीके से बैठ सकते हैं, so that the same family members are not separated. मतलब क्या हुआ कि इन तीनों को एक साथ बिठाना है, इन तीनों को एक साथ और इन चारों को एक साथ। तो देखिए जब भी हम पीएनसी में ऐसा करते हैं, अगर लोगों को एक साथ बिठाना होता है तो उसको हम एक ग्रुप बना देते हैं, उसको एक क्वांटिटी काउंट करते हैं, और एक्चुअली हमें इन तीन क्वांटिटीज को अरेंज करना है। सो ये अरेंज हो सकती है थ्री फैक्टोरियल तरीके से।
लेकिन इसके बाद में इनका इंटरनल अरेंजमेंट हो सकता है ग्रुप के अंदर, ये तीनों लोग आपस में अरेंज हो सकते हैं पहले वाले थ्री फैक्टोरियल से, ये आपस में हो सकते हैं थ्री फैक्टोरियल से, और ये हो सकते हैं आपस में फोर फैक्टोरियल से। तो ये तो इंटरनल अरेंजमेंट्स, और ये थ्री फैक्टोरियल जो बाहर है वो तीनों ग्रुप्स का अरेंजमेंट, और ये आपका आंसर है। और ऐसा आंसर हमारा कौन सा है, सेकेंड ऑप्शन। बस पीएनसी के क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, इसके बाद देखिए इसको कैलकुलेशन में कितना टाइम लगता है। ठीक है, बस एक छोटा सा आपने डायग्राम बनाया और एक ही लाइन के अंदर आप लोगों का आंसर आ चुका है। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, और क्वेश्चन नंबर इलेवन में देखिए आपको क्या बोला गया है। Out of eleven consecutive natural number if three numbers are selected at random without repetition then the probability that they are in AP with positive common difference. चलिए बात करते हैं। तो तीन नंबर सेलेक्ट करने हैं आपको, ठीक है ना। Out of eleven consecutive natural number three numbers are selected. तो तीन नंबर्स अगर ग्यारह में से सिलेक्ट करने हैं तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने आ जाएंगे, eleven C three. Favourable outcomes के लिए आपको क्या करना है, देखिए आपको करना है B will be equal to A plus C by two. अगर तीन नंबर ऐसे सिलेक्ट करने हैं जो आपको इस तरीके से यूज हो रहे हो, तो देखिए यहां से आएगा two B equal to A plus C. अब देखिए एक्चुअली आपको एपी के लिए करना क्या है, आपको सिलेक्शन सिर्फ ए और सी का करना है, ठीक है। जो भी आप ए और सी सिलेक्ट करोगे ना उससे आपका बी फिक्स हो जाएगा। जैसे अगर आपने ए को वन सिलेक्ट कर लिया और सी को थ्री सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, तो बी की सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी बच जाएगी, that is only to, ठीक है। इसके अलावा और कोई है ही नहीं। इसका मतलब आपको इसका सिलेक्शन करना है, इसका सिलेक्शन करना है, इसका सिलेक्शन आपको नहीं करना है, ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अब ये हम कैसे करेंगे, तो जैसे देखिए हमें यहाँ से दिखाई दे रहा है कि टू इंटू बी मीन्स ये जो नंबर जो भी आएगा वो एक इवन नंबर आएगा, तो हमें दो नंबर ऐसे सिलेक्ट करने हैं जिनका सम कैसा हो जाए, इवन हो जाए। और दो नंबर का सम इवन कब हो सकता है, या तो दोनों इवन हो जाए और या दोनों ऑड हो जाए। तो अगर 11 कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर है तो उसमें से पाँच और छः का COMBINATION बनेगा, या तो पाँच इवन छः ऑड होंगे या छः इवन और पाँच ऑड होंगे। तो आपके जो फेवरेबल आउटकम्स होंगे वो कितने हो जाएंगे, या तो फाइव सी टू, देखिए चॉइस है आपके पास, चॉइस के साथ एडिशन होता है, या तो फाइव सी टू और या सिक्स सी टू, और साथ में आपके सामने टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने हो जाएंगे, that is eleven C three. यही आपका आंसर है। इसमें हमने बी का सिलेक्शन क्यों नहीं किया, क्योंकि देखिए ए और सी के सिलेक्शन के साथ बी ऑटोमेटिक सिलेक्ट होता है, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ऊपर आएगा देखिए five into four by two, नीचे से कैंसिल आउट कर देंगे, six into five by two, नीचे से कैंसिल आउट कर देंगे, eleven into ten into nine divide by three into two into one आएगा, लेकिन टू को हम कैंसिल आउट कर चुके हैं। तो ये आपका आंसर है। इसको सिंप्लीफाई किया तो देखिए कितना आ रहा है, आ, कोई नंबर फाइव से कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम, बाकी को ऐड कर देते हैं एक बार, ऊपर आएगा ten, six plus four ten, और इसको काट देते three times, so eleven into three will be थर्टी थ्री और बाई टू, एक टू भी है नीचे, तो इससे डिवाइड करेंगे तो फाइव बाई थर्टी थ्री ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और इस तरीके से हमारा जो सेकंड ऑप्शन है वो क्या है, सही है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर आपको पूछा गया है कि आपको the total number of positive integral solution x y comma z such that x y z will be equal to twenty four. ठीक है, हमें तीन नंबर्स का इस तरीके से सिलेक्शन करना है कि तीनों का प्रोडक्ट कैसा हो जाए, ट्वेंटी फोर हो जाए। ट्वेंटी फोर का मतलब होता है टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर वन। देखिए अगर हमें यहाँ पर natural number positive integral means natural number अगर बनाना है, ठीक है, तो जो भी आएगा एक्स वाई और जेड वो इन्हीं नंबर्स में से आएगा। अब आ कुछ भी सकता है, जैसे हो सकता है कि एक्स आपके पास में टू की पावर जीरो थ्री की पावर जीरो आ जाए, वाई आपके सामने टू की पावर जीरो थ्री की पावर जीरो आ जाए, तो जेड पूरा का पूरा बच जाएगा, या कुछ भी कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं। तो देखिए कैसे करेंगे। एक्स आपके सामने इसी फॉर्मेट का होगा, टू की पावर अल्फा वन और थ्री की पावर बीटा वन, ठीक है ना, इसी की पावर सिलेक्ट करेगा एक्स आपका जो भी होगा। एक्स के पास में, अल्फा के पास में चॉइस है जीरो से लेके थ्री तक और बीटा के पास में चॉइस है जीरो से लेके वन तक, बीटा वन के। ऐसे ही वाई आएगा आपके सामने इन्हीं में से टू की पावर अल्फा टू इंटू थ्री की पावर बीटा टू, और इसे ऐसे ही आपके सामने जेड आएगा टू की पावर अल्फा थ्री इंटू थ्री की पावर बीटा थ्री। लेकिन एक चीज और यहाँ पर कि इन तीनों का जो सम है वो थ्री से ज्यादा नहीं जा सकता, ठीक है ना, तीनों मैक्सिमम कहाँ तक जा सकते हैं, थ्री तक ही जा सकते हैं। ऐसे ही आपके सामने beta one plus beta two plus beta three, इन तीनों का सम भी आपके सामने वन से ज़्यादा नहीं जा सकता है, क्योंकि आपके पास में टोटल है ही कितना, वन है। बस इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर दीजिए और ये दोनों चीज़ें एक साथ होनी चाहिए, इसका सम भी थ्री होना चाहिए और इन दोनों का तीनों का सम भी वन होना चाहिए, मीन्स जो भी आंसर आएगा उसको मल्टीप्लाई करना है। अच्छा, अल्फा वन की वैल्यूज स्टार्ट कहाँ से हो सकती है, तो जीरो से हो सकती है। क्यों? क्योंकि अगर जीरो भी हो गया अल्फा वन तो भी चल जाएगा, अल्फा टू जीरो हो गया तो भी चल जाएगा, बस उस केस में अल्फा थ्री थ्री हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, थ्री प्लस जितने नंबर है minus C three minus one into इससे one plus three minus one C three minus one, कितना आ रहा है, फाइव सी टू इंटू यहाँ से कितना आएगा थ्री सी टू। इसको सॉल्व कर लीजिए, ten into three your answer will be thirty. Total thirty pair ऐसे बन सकते हैं जिससे आपका आंसर कितना आ सकता है, तीनों का प्रोडक्ट ट्वेंटी फोर।
आपको सारे कॉन्सेप्ट्स अगर लगाने आते हैं पीएनसी के तो कैसा भी क्वेश्चन आए कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13। और क्वेश्चन नंबर 13 में देखिए क्या दिया है, when a missile is fired from a ship that the probability that it is intercepted intercepted is one by three. इसका क्या मतलब है कि जब आप कोई भी मिसाइल को फायर कर रहे हो, ठीक है, तो वहां पर उसके अवरोधन होने की जो प्रायिकता है वो क्या है, one by three. And then the probability that the missile hit the target given that it is not intercepted. Means आपको ये बोला गया कि अगर अवरोधन नहीं है तो आपका जो टारगेट हिट होगा उसकी जो PROBABILITY है वो कितनी है, three by four. If three missiles are fired independently from the ship then the probability that all three hit the target. तो देखिए टारगेट हिट होना चाहिए मीन्स आपके सामने बीच में अवरोधन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, इंटरसेप्टेड नहीं होना चाहिए। तो आपको क्या करना होगा कि नॉट इंटरसेप्टेड जब होगा तब टारगेट हिट होगा, तो probability of not intercepted into probability of target hitting, ठीक है ना, टारगेट हिट, ठीक है ना, ये होगा आपके सामने एक मिसाइल के लिए, ठीक है। और आपका इस तरीके से तीनों मिसाइल के लिए क्या हो जाना चाहिए, टारगेट हिट हो जाना चाहिए। तो इसका हम क्या कर देंगे, क्यूब कर देंगे। तो देखिए PROBABILITY और नॉट इंटरसेप्टेड कितना हो जाएगा, तो ये वन बाई थ्री है इंटरसेप्ट की, तो नॉट इंटरसेप्ट की हो जाएगी one minus one by three. और PROBABILITY ऑफ टारगेट हिट आपको दिया गया है that is three by four, और इसका आपको क्या करना है, क्यूब करना है, क्योंकि तीन बार आपको क्या करना है, मिसाइल को हिट कर, टारगेट को हिट करवाना है। तो देखिए थ्री से थ्री कट जाएगा, two by four that is one by two का होल क्यूब, और यही आपका आंसर है that is one upon eight. और वन अपॉन एट आपका कौन सा आंसर है, फर्स्ट ऑप्शन। सो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 14। और क्वेश्चन नंबर 14 के टाइप के देखिए जो भी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, उन सब क्वेश्चंस को आपको क्या करना होता है, फॉर्मूले वगैरह जो भी होते हैं हमारे सामने जो हम सेट थ्योरी में पढ़ते हैं और साथ में ही हम PROBABILITY में भी उनका यूज करते हैं, उसका यूज करेंगे। सो, चलिए देखिए सबसे पहले आपको क्या दिया गया, three probabilities of three events A B C are given by this. तो यहाँ पर देखिए probability of A union B union C का फॉर्मूला यूज करेंगे, जिसकी वैल्यू दी गई है आपको alpha. So alpha will be equal to देखिए किसके इक्वल होगा, probability of A that is 0.6 plus probability of B 0.4 plus probability of C that is 0.5, ठीक है। इसके साथ में minus probability of A intersection B जो आपको नहीं दी, दिया हुआ है तो उसको एज इट इज लिख दीजिए ए इंटरसेक्शन बी। साथ में ही आपको probability of B intersection C जिसकी वैल्यू आपको यहाँ पर बीटा दी गई है, और probability of A intersection C जिसकी वैल्यू आपको जीरो पॉइंट थ्री दी गई है, और साथ में probability of A intersection B intersection C का यूनियन को ऐड करना है, सो दैट इज 0.2। तो देखिए ये कितना आ रहा है, अल्फा की वैल्यू आएगी देखिए six plus four ten plus five fifteen, fifteen plus two seventeen, seventeen minus three fourteen, तो ये आएगी one point four minus probability of A intersection B और माइनस बीटा जिसको मैं इधर ले आया तो ये बन जाएगा बीटा प्लस अल्फा। अब देखिए probability of A intersection B के लिए आपको दिया गया है क्वेश्चन के अंदर probability of A union B की वैल्यू। तो देखिए एक फॉर्मूला और होता है हमारे सामने, उस फॉर्मूले को लगाते हैं। Probability of A union B होता है 0.8 will be equal to probability of A 0.6 plus probability of B that is 0.4 minus probability of A intersection B जो हमें कैलकुलेट करना है। तो इसकी वैल्यू देखिए हम यहाँ से निकाल सकते हैं, तो यहाँ से कितना आएगा, probability of A intersection B की वैल्यू आ जाएगी हमारे सामने 0.2, और ये वैल्यू अगर मैं यहाँ पुट कर देता हूँ तो देखिए मेरे को अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू मिलेगी कितनी, जीरो पॉइंट वन पॉइंट फोर में से 0.2 सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो ये आ जाएगा हमारे पास 1.2। अच्छा, अल्फा का इंटरवल मेरे को दिया गया है, वहां पर ये वैल्यू पुट कर दें, क्योंकि हमें बीटा का इंटरवल चाहिए, तो अल्फा की वैल्यू ये उसमें पुट करें तो आपको मिलेगा 0.85 से ग्रेटर होगा अल्फा, अल्फा की जगह पुट कर दिया 1.2 माइनस बीटा और ये लेस होगा आपका कौन से नंबर से, 0.95। इसको इधर ले आए 1.2 को, ठीक है ना, अच्छा इधर 85 है ना, सो इसको इधर लेके आए तो ये बनेगा minus zero point three five will be less than और equal to minus beta will be less than और इक्वल टू, इधर जब लेके आएंगे तो आएगा पॉइंट टू फाइव, वो भी माइनस का, माइनस साइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें जो इंटरवल मिलेगा वो मिलेगा 0.25 से 0.35। तो जो हमारा सेकंड ऑप्शन होगा वो क्या होगा यहाँ पर सही आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15। और क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए हमें क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर 15 के अंदर आपको बोला गया है कि a pack of 52 cards has one card is missing, ठीक है ना, एक कार्ड मिसिंग है, two cards are drawn randomly and are found to be spade, ठीक है ना, वो क्या है आपके सामने स्पेड है। Then the probability that the missing card is not spade. तो देखिए ये आपका किसका हो गया, कंडीशनल PROBABILITY का क्वेश्चन हो गया। आपको दो केस बनाने हैं सबसे पहले तो, ठीक है, कि आपका जो कार्ड मिसिंग है वो स्पेड है या नहीं। अगर देखिए वो स्पीड स्पेड कार्ड मिसिंग है तो उसकी PROBABILITY होगी थर्टीन बाई फिफ्टी टू, अगर वो स्पेड है तो, ठीक है ना, PROBABILITY ऑफ स्पेड। और अगर वो स्पेड नहीं है मिसिंग कार्ड तो उसकी PROBABILITY कितनी हो जाएगी, थर्टीन के अलावा थर्टी नाइन बाई फिफ्टी टू। इसको सॉल्व कर लें तो ये आ जाएगी वन बाई थर्टीन और इसके बाद में ये हो जाएगी आपके सामने थ्री बाई थर्टीन।
सॉरी वन बाई फोर, थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो वन बाई फोर और ये हो जाएगी थ्री बाई फोर। अब देखिए कंडीशनल PROBABILITY किस चीज़ की निकालनी है कि that the missing card is not spade, ठीक है ना, वो स्पेड नहीं होना चाहिए। तो ये वाला तो ऊपर आएगा, so three by four into, अब हमें करना क्या है, साथ में दो कार्ड आपको सिलेक्ट करने हैं और दोनों कैसे होने चाहिए, स्पेड होने चाहिए। तो देखिए अगर मिसिंग कार्ड आपका स्पेड नहीं था तो उसके लिए अब जो दो कार्ड सिलेक्ट करोगे वो दोनों स्पेड अगर है तो पहला कार्ड जो सिलेक्ट होगा वो आपका थर्टीन, टोटल कितने कार्ड होते हैं थर्टीन, सो थर्टीन में से कार्ड सिलेक्ट होगा आपका कौन सा, स्पेड वाला, तो फिफ्टी टू आपके सामने फिफ्टी टू टोटल आउटकम और उसमें से थर्टीन स्पेड है, ये तो पहले कार्ड के आने की PROBABILITY. और दूसरे कार्ड के आने की PROBABILITY, अच्छा फिफ्टी टू नहीं फिफ्टी वन, क्यों? क्योंकि एक कार्ड तो मिस हो गया ना आपका, एक कार्ड तो मिस है। अब चाहे वो स्पेड नहीं है तो कोई दूसरा होगा, बट है तो सही ना कि वो एक कार्ड आपका मिसिंग कार्ड है। तो देखिए उसकी वो PROBABILITY आ गई। अब इक्यावन कार्ड है और उसमें से ये आपको कंफर्म है कि आपका जो मिसिंग कार्ड है वो स्पेड नहीं है, तो जो तेरह कार्ड है उसमें उनमें से कोई सा भी एक कार्ड आ सकता है, टोटल इक्यावन। इसके बाद में 50 कार्ड्स और आपका जो मिसिंग कार्ड है अब आपके सामने क्योंकि स्पेड नहीं है तो कितने बचे हुए हैं ट्वेल्व, डिवाइड बाई, एक तो ये PROBABILITY एज it is आ जाएगी बेस के अंदर three by four into thirteen by fifty one into twelve by fifty, और साथ में पहले वाली PROBABILITY, पहले वाली कितनी आएगी वन बाई फोर इंटू, देखिए अगर आपके पास में मिसिंग कार्ड स्पेड है तो अब जब आप इक्यावन में से कार्ड सिलेक्ट करोगे तो क्योंकि एक स्पेड कार्ड पहले मिस हो चुका है आपका, तो अब आपके सामने बारह ही बचेंगे और यहाँ पर आएगा आपके सामने इलेवन बाई, अच्छा यहाँ इक्यावन होगा अगेन और यहाँ पर फिफ्टी, तो ये आपकी PROBABILITY होगी। देखिए बहुत सारी चीज़ें कट जाएगी, डायरेक्ट फोर से फोर गया, इक्यावन से इक्यावन गया, फिफ्टी से फिफ्टी चला गया, I think एक नंबर और जाएगा और वो कौन सा है, वो ट्वेल्व, ट्वेल्व यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी। अब जो बचा है ना उसको सिंप्लीफाई कर लो, ध्यान से देखना। ऊपर है thirteen into three, there will be thirty nine divide by, नीचे है आपके सामने थर्टी नाइन और साथ में आगे है आपके सामने कितना, देयर विल बी इलेवन. तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा that will be thirty nine divide by fifty. ऐसा जो ऑप्शन है वो आपका सही आंसर है, तो second option will be correct. बहुत ही सिंपल है, बस थोड़ा सा ध्यान से अगर देखना है आपको कि एक कार्ड जो आपके सामने मिस हुआ है वो स्पेड मिस हुआ या कोई दूसरा मिस हुआ, तो दूसरा मिस हुआ तो उसकी PROBABILITY ये, और स्पेड मिस हुआ तो PROBABILITY ये। और इसके बाद में आपको कौन सी PROBABILITY निकालनी है कि आपका जो मिसिंग कार्ड स्पेड नहीं है, तो ये वाली PROBABILITY ऊपर आ जाएगी और नीचे दोनों का सम आ जाएगा, जो हम कंडीशनल में बेस थ्योरम में करते हैं। ये बेस थ्योरम का आपका क्वेश्चन है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में देखिए आपको क्या बोला गया है कि छह इंडियन और आठ फॉरेनर्स है आपके सामने, ठीक है। और आपको क्या करना है, आपको उनमें से कुछ लोग सिलेक्ट करने हैं और वो इस तरीके से सिलेक्ट करने हैं कि एटलीस्ट दो इंडियन होने चाहिए आपके सामने और उससे डबल आपके सामने क्या होने चाहिए, फॉरेनर्स होने चाहिए। Then the number of ways, तो आप ये कमेटी कितने तरीके से बना सकते हो वो आपको करना है। तो देखिए अगर आप छः इंडियन में से दो इंडियन को सिलेक्ट करते हो तो आपको आठ फॉरेनर्स में से कितने फॉरेनर्स सिलेक्ट करने हैं, चार, क्योंकि इंडियन से डबल होने चाहिए। इसके अलावा आप ऐसा भी कर सकते हो कि तीन इंडियन को सिलेक्ट कर लो तो आपके सामने कितने हो जाएंगे, आठ में से कितने सिलेक्ट करने हैं, तीन का डबल कितना होता है, छः। ऐसा भी हो सकता है कि आप चार इंडियन सेलेक्ट कर लें तो आठ का डब चार का डबल कितना होता है, आठ, तो आपको आठ के आठ फॉरेनर सेलेक्ट करने हैं। लेकिन अब आप पांच इंडियन सेलेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपको पांच इंडियन सेलेक्ट करने होंगे तो आपको दस फॉरेनर्स भी सेलेक्ट करने होंगे और आपके सामने दस फॉरेनर्स का ऑप्शन नहीं है, तो आपका पार्ट यहीं कंप्लीट हो जाएगा। इसको सॉल्व कीजिए, ये आएगा six into five by two into eight into seven into six into five divide by twenty four, four factorial कितना होता है twenty four, plus six into five into four divide by six into eight C six होता है, एट सी टू के equal eight into seven by two plus six C four six into five divide by two और एट सी एट होता है वन। देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें कट जाती है तो सिंपल हो जाता है। देखिए सबसे यहाँ से स्टार्ट करते हैं, थ्री फाइव इंटू थ्री कितना होगा हमारे सामने फिफ्टीन प्लस यहाँ पर देखिए क्या क्या कैंसिल आउट हुआ, सिक्स से सिक्स गया, टू से कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम, तो एट इंटू सेवन फिफ्टी सिक्स और five into two ten, so five sixty plus यहाँ आते हैं देखिए एट से गया तीन, three times, three into two, six से सिक्स चला गया, तो पीछे जो नंबर्स बचे उनको मल्टीप्लाई करें तो देखिए कितना आएगा फाइव, यहाँ पर आपके सामने एक सिक्स है तो इसमें से एक टू को इधर मिला दिया टेन, तो यहाँ पर थ्री बचेगा twenty one, twenty into five one zero five और एक टेन का फैक्टर बना था तो वन जीरो फाइव जीरो। तो तीन नंबर्स आ रहे हैं आपके सामने, एक आ रहा है वन जीरो फाइव जीरो, एक फाइव सिक्सटी और एक फिफ्टीन। तीनों को ऐड कर लीजिए, आपको आंसर मिलेगा one six two five. So third option आपका करेक्ट होगा। चलिए आगे बात करते हैं next question number seventeen. Question number seventeen में देखिए आपको क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपको बोला गया है कि एक ऑर्डिनरी डाइस हमें रोल्ड करना है for a certain number of time. If the probability of getting an odd number two time is equal to the probability of getting an even number three time, then the probability of getting an odd number for odd number of time क्या होगा। तो देखिए क्या है, probability of getting a odd number two time, ठीक है ना, ऑड नंबर कितना है आपके सामने टू टाइम, और that will be equal to getting an even number is three time. इसका क्या मतलब हुआ कि अगर फॉर एग्जांपल मैंने ऑर्डिनरी उसको एन टाइम किया तो N C two into odd या इवन कुछ भी हो आपके सामने, ठीक है ना, PROBABILITY कितनी आएगी वन बाई टू दोनों केस में। सो वन बाई टू की power n will be equal to N C three three time और there will be equal to one upon two की पावर एन। क्लियर है, इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए ये तो कट जाएगा और आपको मिलेगा यहाँ से N C two N into N minus one by two will be equal to N into N minus one into N minus two by six. तो ये कैंसिल आउट, टू से ये कैंसिल आउट थ्री टाइम, तो यहाँ से देखिए आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी N minus two equal to, उधर वन बचा, so three into one three, so N की वैल्यू फाइव आ गई। इसका मतलब ये हो गया कि आपके सामने एन की जो वैल्यू है वो कितनी है, टोटल फाइव है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, then the probability of getting an odd number for odd number of time. देखिए इसका क्या मीनिंग हुआ, इसको uh, मिटा देते हैं, एन की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव आ गई है। तो देखिए ऑड नंबर आना चाहिए ऑड टाइम, तो ऑड नंबर आने की PROBABILITY तो वन बाई टू है और टोटल पांच बार हम कर रहे हैं। तो देखिए अगर पांच एन की वैल्यू जो फाइव आई थी, अगर पांच में से अगर एक बार अगर आप हमारे सामने ऑड नंबर आता है तो उसकी PROBABILITY कितनी होगी, five C one into one upon two की power five plus five C three अगर तीन बार आ जाए तो वन अपॉन टू की पावर फाइव और plus five C five into one by two की पावर फाइव। यही हमारा आंसर है। ऐड कर दीजिए, ऊपर आएगा five plus five C three will be ten plus one और डिवाइड बाई थर्टी टू कितना आएगा सिक्सटीन बाई थर्टी टू और that is one by two और हमारा आंसर होगा सेकेंड वन। सो चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन। और क्वेश्चन नंबर एटीन में देखिए क्या है, the probability that two randomly selected subset of the set this have exactly two element in their intersection. देखिए ये जो सेट वाले क्वेश्चंस आते हैं इनको कैसे करते हैं हम लोग। देखिए दो सेट की बात चल रही है तो हम ऐसे दो सेट बनाएंगे ए और बी, और हमारा एलिमेंट या तो दोनों में चला जाए या एक में जाए दूसरे में ना जाए, या इसमें ना जाए इसमें चला जाए, या दोनों में ही ना जाए। तो अगर हम टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स की बात करें तो हमारा जो एलिमेंट है इन चारों में से कोई सा भी एक केस हो सकता है। या तो हमारा एलिमेंट इन दोनों सेट में चला जाए कोई भी एलिमेंट, या वो सिर्फ इस वाले एक सेट में जाए, या सिर्फ दूसरे वाले सेट में जाए, या दोनों में ही ना जाए। तो उसके पास चार पॉसिबिलिटी है पहले वाले नंबर के लिए, वो इन चारों में से कोई भी एक चॉइस सेलेक्ट करके वहां जा सकता है।
ऐसे दूसरे एलिमेंट के लिए भी यही चॉइस है, तीसरे के लिए भी यही, और चौथे के लिए भी यही, और पांचवें के लिए भी यही। ये तो टोटल ये सबसेट बनाने के लिए अपना काम कर सकता है। अगर दो सबसेट इसको बनाने हैं, ठीक है, तो हर एलिमेंट को हम इस तरीके से क्या कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं दो पार्ट के अंदर। या तो दोनों, हर एलिमेंट को दोनों सेट में भेज दे, या एक हर एलिमेंट को सिर्फ पहले सेट में भेजे, या हर एलिमेंट को दूसरे सेट में भेजे, और या फिर दोनों में ही ना भेजे, दोनों दोनों के दोनों को नल रख दे, वो भी इसका एक सबसेट हो जाएगा। क्लियर। अब बात करते हैं फेवरेबल आउटकम। फेवरेबल आउटकम में आपको क्या करना है, have exactly two elements in their intersection. अब जो हम ये सबसेट बनाए ना, उसमें एग्जैक्टली दो एलिमेंट होने चाहिए उनके इंटरसेक्शन में। तो देखिए कैसे करेंगे। पांच में से मान लेते हैं पहले हमने दो एलिमेंट्स को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, और क्योंकि उनके इंटरसेक्शन के अंदर वो दोनों एलिमेंट्स होने चाहिए और साथ में क्या एग्जैक्टली दो होने चाहिए, दो से ज़्यादा भी नहीं होने चाहिए, और उन दोनों एलिमेंट्स को हम क्या कर दें, इस वाले सेट में भेज दें, इस वाले केस में भेज दें। तो पहले वाले एलिमेंट्स को जाने का भी एक तरीका और दूसरे वाले एलिमेंट को भी जाने का एक तरीका। इसके साथ में लेकिन आपका काम यहाँ कंप्लीट नहीं हुआ है, आपको ये भी फिक्स करना पड़ेगा क्योंकि जो टोटल के अंदर हमने सारे एलिमेंट्स को भेजा था तो जो रिमेनिंग एलिमेंट्स है वो आपके इन तीनों केसेज में जाने चाहिए, ठीक है। तो इसमें भेज दिया हमने, बाकी जो तीन एलिमेंट्स बचे, पहले के जाने के भी तीन तरीके, दूसरे के भी तीन और तीसरे के भी तीन। अब देखिए जब आप इसके इंटरसेक्शन की बात करेंगे, ठीक है, तो जो भी दो एलिमेंट सेलेक्ट होंगे वो ए में भी होंगे और बी में भी होंगे, और उनके इंटरसेक्शन में एग्जैक्टली दो एलिमेंट होंगे, दो से ज़्यादा होंगे ही नहीं। क्लियर। तो चलिए यही आपका आंसर, इसको सॉल्व कर लेते हैं। Five C two will be ten, there will be twenty seven और डिवाइड बाई यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने टू की पावर टेन। तो एक टू को काट दिया तो ये आएगा one thirty five divide by two की पावर नाइन, और इस तरीके से आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो यहाँ पर क्या है, करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में देखिए हमसे क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में पहले तो हमें दो इक्वेशंस दी गई है, ठीक है ना, y plus Z five है और one upon y plus one upon z five by six है। तो देखते हैं कितना आ रहा है इनको सॉल्व करने से। y plus z हमें दे रखा है पहले तो कितना, that is five, और one upon y plus one upon z कितना दे रखा है, there will be five by six. तो एलसीएम लिया, y plus Z आएगा that is five divide by y z और that will be equal to five by six. Five से फाइव कट गया तो y इंटू जेड की वैल्यू मिल गई हमें that is six. अब देखिए वाई जेड का प्रोडक्ट पता और सम पता है तो इनसे एक इक्वेशन बना लेते हैं और उसको सॉल्व कर लेते हैं। There will be x square minus sum of root plus product of root will be equal to zero. इसको सॉल्व किया, इसके दो फैक्टर्स आए x minus two into x minus three और इसके जो सॉल्यूशंस होंगे टू और थ्री, उसमें से एक आपका y होगा और एक z होगा। तो क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि y z से बड़ा है तो y की वैल्यू कौन सी होगी, थ्री हो जाएगी, और z की वैल्यू कौन सी हो जाएगी आपकी, टू हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। आगे आपको दिया है एक number n that will be equal to two की पावर x, थ्री की पावर y कितना आया था थ्री, और five to the power z वो कितना आया था two. Where y and z are such that, uh, these equation, then the number of odd divisors of n, तो n के odd divisors कितने होंगे। तो देखिए अगर odd divisor चाहिए तो यहाँ से ये टू गायब होना चाहिए, और टू गायब तभी होगा जब यहाँ पर x की वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए, क्योंकि अगर x की वैल्यू वन भी हो गई तो ये नंबर इवन बन जाएगा। तो x को जब जीरो लेंगे तो पीछे बचेगा three cube into five square. अब इसमें से जो भी आप डिवाइजर्स आएगा वो सारे के सारे ऑड होंगे, और इसके नंबर ऑफ डिवाइजर्स कितने होंगे, three plus one four and two plus one that is three, so four into three कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना आएगा, ट्वेल्व। सो थर्ड ऑप्शन हमारा क्या है, सही आंसर है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। और देखिए क्या पूछा है हमसे ट्वेंटी में, क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के अंदर आपको बोला गया है कि team A consist seven boy and N girl, और टीम बी के अंदर हमारे सामने क्या है, टीम बी के अंदर है चार बॉय एंड सिक्स गर्ल, और if a total of fifty two single matches can be arrange between these two team when a boy play against a boy and a girl play against a girl, then n is equal to. देखिए दो टीम है, दोनों आपस में मैच खेल रही है और बॉय बॉय के साथ खेल रहा है और गर्ल गर्ल के साथ, तो कितने तरीके से खेल सकते हैं। तो देखिए जो ये सेवन बॉयज है ये आपके सामने इन चार बॉयज के साथ में खेलेंगे तो कैसे कितने तरीके से खेल सकते हैं। सात में से कोई भी एक बॉय इंटू चार में से कोई भी एक बॉय को सिलेक्ट किया तो उनके बीच में कितने मैच होंगे, एक मैच होगा। क्लियर? या आपके सामने ऐसा हो सकता है कि एन में से किसी एक गर्ल को सिलेक्ट किया इंटू सिक्स में से एक गर्ल को सिलेक्ट किया, और ये जो टोटल नंबर ऑफ मैचेज आपके सामने बन रहे हैं वो कितने बन रहे हैं, फिफ्टी टू। बस यही आपका क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। There will be twenty eight plus six n will be equal to fifty two. So यहाँ से सिक्स एन की वैल्यू आएगी आपकी ट्वेंटी फोर, तो एन की वैल्यू आ जाएगी twenty four by six that is four. Means जो हमारे सामने नंबर ऑफ गर्ल्स होगी टीम ए के अंदर वो कितनी होगी, चार होगी, और हमारा जो फोर्थ ऑप्शन होगा वो क्या होगा, सही आंसर होगा। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में देखिए क्या पूछा है।
क्वेश्चन नंबर 21 के अंदर आपको दिया गया है two dice are rolled if both the dice have six face number one two three five seven eleven. देखिए यहाँ पर फेस के नंबर चेंज कर दिए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़ना है, ठीक है ना, कहीं पर भी कुछ गड़बड़ ना हो। Then the probability that the sum of the numbers on the top faces is less than और इक्वल टू 8। तो हमारा जो सम है टॉप फेस का, ठीक है ना, वो कैसा होना चाहिए, आ, दो डाइस को रोल करने के बाद में 8 या 8 से कम होना चाहिए। तो देखिए कितने तरीके से कर सकते हैं, ध्यान रखें हमारे सामने 3 के बाद में 5, 7 और 11 है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो चलिए 1 से स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने कहा था जब भी दो डाइस वाले आते हैं तो हम केस बना के देखते हैं। 1 के साथ में 2 आएगा तो 8 से कम है। अच्छा, लेस देन और इक्वल टू 8 है या सिर्फ वो है, सो लेस देन और इक्वल टू 8 मीन्स 8 तक हम जा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं 1 2, उसके बाद 1 3, उसके बाद देखिए 4 नहीं है आपके सामने, 1 5 है सीधा, और उसके बाद में 1 7। बस 1 के साथ में यही केस बनेंगे, ठीक है, क्योंकि इसके बाद में ये कंप्लीट हो जाएगा। 1 के बाद अगर आप 11 को लेंगे, ठीक है, तो आपके सामने क्या हो जाएगा, आ, 1 के बाद में अगर 11 को हम लेते हैं, ठीक है, तो वो जो सम होगा हमारे सामने, ठीक है, वो 8 से ज़्यादा हो जाएगा। बट एक चीज़ और, 1 के साथ में 1 भी आ सकता है, ठीक है ना, पहले पे भी 1 आ जाए, दूसरे पे भी 1 आ जाए। अब बात करते हैं कि पहले पे जब 2 आएगा तो पहले पे 2 आएगा तो दूसरे पे 1, ठीक है, 2 के साथ में 2, 2 के बाद में 3, 2 के बाद में 5 7, लेकिन 2 के साथ में 7 नहीं आ सकता क्योंकि 2 के साथ में 7 आ जाएगा तो 9 हो जाएगा। क्लियर है। इसके बाद में फर्स्ट पे 3 आ जाए, three comma one, three comma two, three comma three, और 3 के साथ में क्या 5 आ सकता है, तो बिल्कुल आ सकता है क्योंकि 3 और 5 तो कितना होता है 8, और इससे ज़्यादा होगा नहीं। इसके बाद में 5 के साथ देखेंगे five comma one, five comma two और फाइव कॉमा थ्री। 5 के साथ में 5 नहीं आ सकता क्योंकि 5 के साथ में 5 आ गए तो 10 हो जाएगा। इसके बाद में बात करते हैं 5 के बाद में 7, सो 7 के साथ में 1, 7 और 1 8 होता है, और 7 के साथ में 2 नहीं आ सकता क्योंकि 9 हो जाएगा। और इसके बाद में कंप्लीट, क्योंकि इसके बाद में हमारे सामने जो बाकी जो दो नंबर्स है हमने 1 2 3 सब 5 सबके साथ में ले लिया, 7 के साथ, 11 के साथ में कुछ होगा नहीं। तो चलिए काउंट करते हैं टोटल केस कितने आ रहे हैं, 1 2 3 4 5, यहाँ पर टोटल 4, यहाँ पर भी टोटल 4, यहाँ पर 3 और यहाँ पर कितने आ रहे हैं 1। तो देखिए कितने आ रहे हैं, 5 plus four nine, nine plus four thirteen, plus three sixteen, plus one seventeen. So 17 आपके सामने फेवरेबल केस और total number of cases will be 36। तो हमारा जो आंसर होगा वो कौन सा होगा, फर्स्ट ऑप्शन। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22 और देखिए 22 में हमसे क्या पूछा है, क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 22 के अंदर आपको दो प्रोबेबिलिटीज दी गई है और उस PROBABILITY से Let in a binomial distribution, कोई एक बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है कंसिस्ट ऑफ फाइव इंडिपेंडेंट ट्रायल, ठीक है ना, पांच हम इंडिपेंडेंट ट्रायल कर रहे हैं। Probability of exactly one and two success will be this and this, exactly एक और दो सक्सेस की PROBABILITY ये है। Then the probability of getting exactly three success, उसकी PROBABILITY क्या होगी वो हमें निकालनी है। तो चलिए बात करते हैं। तो सबसे बात करते हैं exactly one, P X will be equal to one. क्या होता है देखिए, अच्छा हम ट्रायल कितने कर रहे हैं, पांच इंडिपेंडेंट ट्रायल कर रहे हैं, मीन्स पांच में से हमने एक को सिलेक्ट किया, ठीक है, और जिसको हम सिलेक्ट किया उसकी PROBABILITY अगर P है तो P to the power one, तो फेलियर की PROBABILITY कितनी हो जाएगी Q4, और ये हमें कितना दिया गया है, that will be four zero nine six divide by one zero zero zero. ऐसे ही आपके पास में एग्जैक्टली दो का दे रखा है आपको, P of X will be equal to two, that will be five C two P square into Q cube, और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे सामने two zero four eight divide by thousand. देखिए नंबर्स को देख के घबराइए मत, जो क्वेश्चन में दिया जाता है सब कट पिट के हमेशा क्वेश्चन इजीली ही सॉल्व होते हैं पीएनसी के। इसको इससे डिवाइड कर दीजिए, तो देखिए डिवाइड करने से क्या फ़ायदा हुआ, थाउजेंड से थाउजेंड गया, ये इससे चला गया टू टाइम, यहाँ से एक पी से एक पी चला गया, यहाँ से क्यू क्यूब से क्यू की पावर फोर चला गया, तो ऊपर बचा फाइव डिवाइड बाई टेन, नीचे फाइव सी टू टेन, ऊपर एक क्यू बचा, नीचे एक पी बचा और इक्वल टू में आ गया टू। तो यहाँ से हमें क्या मिला, यहाँ से हमें मिला Q will be equal to कितना, Q will be equal to, ये से कैंसिल आउट हो जाएगा, that will be four P. तो Q की वैल्यू फोर पी के इक्वल है, that means हमारी जो सक्सेस की PROBABILITY है P वो कितनी हो जाएगी, क्योंकि P plus Q one होता है और Q को जब आप फोर पी के इक्वल पुट करोगे तो फोर पी प्लस पी कितना हो जाएगा फाइव पी, तो P की वैल्यू आ जाएगी हमारे सामने वन बाई फाइव। ठीक है, ऐसे Q की वैल्यू आ जाएगी, फेलियर की probability that will be equal to four by five. P और Q आ चुका है तो हम एग्जैक्टली थ्री सक्सेस की PROBABILITY निकाल सकते हैं। ठीक है, एग्जैक्टली थ्री सक्सेस की PROBABILITY कितनी हो जाएगी हमारी, P success की PROBABILITY है, PROBABILITY है ध्यान रखिए। So P X will be equal to three कितना होगा आपका, फाइव सी थ्री इंटू आपके सक्सेस की probability that will be one by five का होल क्यूब इंटू फेलियर की probability that is four by five की पावर टू। देखिए कितना आ रहा है, फाइव सी थ्री होता है आपका five into four by two, ये हो जाएगा वन अपॉन फाइव क्यूब और ये हो जाएगा फोर अपॉन फोर का स्क्वायर अपॉन फाइव का स्क्वायर। सो चलिए बात करते हैं, एक फाइव कट जाएगा, टू से कट जाएगा टू टाइम, तो ऊपर आएगा देखिए sixteen into two thirty two और नीचे आएगा फाइव की power four, there will be six twenty five. तो आपका जो आंसर होगा वो पहला ऑप्शन होगा और फर्स्ट ऑप्शन सही है। ठीक है, ये आपका बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन से था क्वेश्चन। आगे बात करते हैं, सीधा फॉर्मूला लग रहा था हर पार्ट पे। There will be question number twenty three और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में देखिए हमें क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के अंदर आपको बोला गया कि the number of seven digit integers with the sum of the digits equal to ten. सात डिजिट्स का नंबर बनाना है और उसका सम कितना होना चाहिए, टेन होना चाहिए। और साथ में आपको बोला गया है कि नंबर्स वन टू थ्री यूज करने हैं। तो देखिए कैसे करेंगे। सम टेन चाहिए तो पहले मान लेते हैं कि one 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 one, पांच बार वन है तो आपके सामने दो डिजिट्स हो जाएंगे टू और थ्री। एक तो सम टेन ऐसे आ सकता है। अब कोई ये कहे कि मैं तो टू और थ्री से ही बनाऊंगा तो भाई साहब पॉसिबल नहीं है, क्योंकि टू और थ्री में से अगर आप सिर्फ अगर टू की ही बात करें तो अगर पांच टू से ही सम टेन हो जाएगा, आपको वन का यूज तो करना ही पड़ेगा। इसके बाद में पांच बार वन रखा, ठीक है, आ, तो हमारे सामने कितना आ गया one two three four five, ठीक है, और यहाँ पर है हमारे सामने टू और थ्री, ठीक है, सो थ्री और टू फाइव हो गया। तो इस बार हमने क्या किया, चार बार वन रखा, तो अब हमारे सामने पीछे कितना बचा, सिक्स बच गया। तो सिक्स में हमने क्या कर दिया, इसको भी थ्री दे दिया और इसको भी थ्री दे दिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सिक्स डिजिट का नंबर बना, हमें कितने डिजिट्स का बनाना है, सेवन डिजिट का नंबर बनाना है। तो और कोई पॉसिबिलिटी वन टू थ्री फोर five, हाँ एक पॉसिबिलिटी हमने ऐसे ही कर दी, वन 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 वन, इस थ्री में से एक वन इसको दे दिया तो there will be two two two. ऐसा भी हो सकता है कि छः और चार मिलके दस हो जाए। इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, आप करके देख सकते हैं। सिर्फ ये दो पॉसिबिलिटी होगी, क्योंकि पहले हमने एक सिंपल पॉसिबिलिटी बनाई, फिर एक इस इधर थ्री था, एक थ्री को हमने उठा करके उधर दे दिया। अब कोई कहेगा कि इस थ्री को मैं इस वाले वन को दे दूं तो वो तो हम अरेंजमेंट्स वैसे ही करेंगे। कोई कहेगा इस थ्री को मैं इस टू को दे दूं तो कोई बात नहीं, ये थ्री और ये टू बन जाएगा, फिर भी वही केस है, ठीक है। तो वहां पर फिर आपके सामने और कोई पॉसिबिलिटी नहीं बनेगी। यहाँ से टोटल नंबर्स आपके बनेंगे seven factorial divide by five factorial, ठीक है। और यहाँ से आपके जो टोटल नंबर्स बनेंगे वो बनेंगे seven factorial divide by four factorial into three factorial. तो चलिए चेक करते हैं कितना आएगा। Seven into six, five factorial cut जाएगा, there will be forty two, और यहाँ से आएगा हमारे सामने seven into six into five divide by six, five, four factorial cut जाएगा, so that is thirty five. So total answer आएगा हमारा there will be seventy seven, ठीक है। और ऐसा हमारा ऑप्शन है फर्स्ट वन, तो पहला ऑप्शन हमारा क्या है, सही आंसर है। क्लियर है। सो, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में देखिए क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में आपको दिया है कि a pair of coin is tossed fix number of time If the probability of getting 7 heads is equal to the probability of getting 9 head, then the number of, then the probability of getting 2 head is। चलिए, तो हमें क्या करना है कि हमने कितनी बार टॉस किया है ये हमें निकालना है। हमें दिया गया है probability of head will be equal to 7 will be equal to probability of getting 9 head, ठीक है ना। आपके सामने 7 हेड और 9 हेड की PROBABILITY सेम है। चलिए बात करते हैं, मान लेते हैं कि टोटल एन नंबर्स है हमारे सामने, तो एन में से आपको 7 बार सिलेक्ट करना है और हेड आने की PROBABILITY होती है वन बाई टू की पावर सेवन और रिमेनिंग जो पार्ट है आपके सामने वो कितना हो जाएगा वन बाई टू की पावर, क्योंकि सेवन टाइम अगर हेड आया है तो बाकी टाइम पे टेल आएगा और there will be n minus seven, और ये इक्वल है आपके सामने PROBABILITY ऑफ 9 हेड, तो 9 हेड के लिए देखिए कितना आएगा, there will be probability of N C nine into one by two की पावर नाइन इंटू वन बाई टू की पावर एन माइनस नाइन। तो देखिए ये पार्ट तो कट जाएगा आपका पूरा, ठीक है, एन माइनस वहाँ पर भी वन बाई टू की पावर एन, यहाँ पर भी वन बाई टू की पावर एन, तो आपके सामने बचा क्या, N C seven equal to N C nine. अब ये कब दोनों इक्वल होते हैं, आपने पढ़े होंगे पी एन सी के अंदर और बाइनोमियल के अंदर भी कि ये दोनों नंबर्स तभी सेम होते हैं या तो इनका नीचे वाला नंबर सेम हो और या फिर एन की वैल्यू क्या हो, नीचे वाले दोनों नंबर्स के सम के इक्वल हो। सो there will be 16। तो एन की वैल्यू यहाँ पर हमारे सामने क्या होगी, 16 होगी। और एन जब आ गया है तो हम निकाल सकते हैं कि एग्जैक्टली दो गेटिंग टू हेड की PROBABILITY क्या होगी, probability of head will be equal to 2, so there will be 16 C two, total N 16 था, इंटू वन बाई टू की पावर टू इंटू वन बाई टू की power sixteen minus two that is 14, क्योंकि हेड और टेल दोनों की PROBABILITY सेम होती है तो इसका कोई फर्क वहाँ पे ज़्यादा पड़ेगा नहीं। तो यहाँ से आएगा 16 into fifteen by two and whole divide by two की पावर 16। तो देखिए कितना आएगा, एक टू कट जाएगा 8, तो आपके सामने ऊपर 8 बच जाएगा, तो नीचे से 2 की पावर 3 कैंसिल आउट हो जाएगी, तो 2 की पावर 13 आ जाएगा और ये आपका आंसर है। सो 15 अपॉन टू की पावर 13, सेकंड ऑप्शन आपका क्या है, सही आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 24 तो हम देख चुके हैं, क्वेश्चन नंबर 25 और क्वेश्चन नंबर 25 में देखिए क्या पूछी है, रैंक पूछी है। ये बच्चों का बहुत फेवरेट क्वेश्चन होता है रैंक निकालना, ठीक है ना। जब भी किसी भी बच्चे को ये क्वेश्चन मिल जाता है पेपर में, ज़्यादातर देखा मैंने बच्चे सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए कैसे निकालते हैं, वैसे आप सब लोग कर सकते हैं इसको बहुत ईजीली। सबसे पहले इनको अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखा, तो सबसे पहले आएगा ई, ई के बाद में आएगा हमारे पास में यहाँ पर अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में एच, और एच के बाद में आएगा हमारे सामने यहाँ पर अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में एम, एम के बाद में आएगा ओ, ओ के बाद आर और आर के बाद टी। ठीक है, हमें अरेंजमेंट्स देखने हैं कि ये वाला जो वर्ड मदर है ये कब बनेगा। ठीक है, चलिए, सो ई से स्टार्ट होने वाले वर्ड सारे डिफरेंट है, तो ये तो बहुत सिंपल होता है। 5 फैक्टोरियल that is 120, H से स्टार्ट होने वाले अगेन 5 फैक्टोरियल 120, एम हमारा फिक्स हो गया, यहाँ से कैंसिल आउट। फिर अगेन एम ई से स्टार्ट होने वाले वर्ड 24, 4 फैक्टोरियल, इसके बाद एम एच से स्टार्ट होने वाले अगेन 24, इसके बाद एम ओ, ओ फिक्स हो गया, ओ को यहाँ से हटा दिया। इसके बाद एम ओ ई से स्टार्ट होने वाले 6 वर्ड्स, इसके बाद एम ओ एच से स्टार्ट होने वाले 6 वर्ड, इसके बाद एम ओ आर से स्टार्ट होने वाले 6 वर्ड्स और M O T, T fix हो गया, इसको यहाँ से हटा दिया। एम ओ टी ई से स्टार्ट होने वाले दो वर्ड एच और आर का अरेंजमेंट, एम ओ टी के बाद में एच, एच हमारा फिक्स हो गया, इसको हटा दिया। एच के बाद में ई आएगा, ई भी फिक्स हो गया, इसको भी हटा दिया, तो आर आ जाएगा और ये हमारा मदर बन चुका है। इन सबको ऐड करना है और यही हमारा आंसर है। तो देखिए कितना आएगा, 240 plus 48 plus 18 and plus 3। देखिए कितना आ रहा है, 8 plus 8 6 plus 3 that is 16 plus 3 19, 9 1 plus 1 2, 8 plus 2 10, और साथ में आपके सामने 2 प्लस 1 3। तो आपकी जो इसकी रैंक आएगी वो कितनी आएगी, 309। ठीक है, ये क्वेश्चन बच्चों का फेवरेट क्वेश्चन होता है और सभी का आंसर लगभग सही होता है इस क्वेश्चन में, मैंने आज तक जो भी देखा है, एंड I hope आप सब में से जिसने भी एग्जाम दिया है पीछे या अभी आपने ये क्वेश्चन कभी, कभी भी किया है तो सबने सही किया होगा। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 में देखिए क्या पूछा है आपसे कि the total number of 3 digit numbers whose sum of digits will be 10। आपको टोटल 3 डिजिट्स नंबर्स बनाने हैं जिनके डिजिट्स का सम क्या होना चाहिए, 10 होना चाहिए। तो देखिए जब भी आपको 3 डिजिट का नंबर बनाएंगे तो आप क्या करेंगे, इस तरीके से एक नंबर लिखेंगे और इन तीनों डिजिट्स का सम आपके पास में कितना होना चाहिए, 10 होना चाहिए। तो चलिए 10 कर देते हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर 3 डिजिट नंबर बना रहे हैं तो जो पहले वाला जो डिजिट है वो आपका 0 नहीं होना चाहिए। ठीक है, मीन्स x की वैल्यू तो आपकी 1 या 1 से ज़्यादा होनी चाहिए, बाकी y और z आपका कुछ भी हो सकता है। तो चलिए x को 1 पहले से दे देते हैं, तो इसको 1 पहले से दे दिया, तो अब जो बाकी जो नंबर्स बचे उनका जो सम होगा वो कितना हो जाएगा, 9। और अब सब 0 से शुरू हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये करने का तरीका होता है इनका अगर किस कोई भी नंबर की मिनिमम कुछ क्राइटेरिया है तो उसको पहले ही फेंक दो, ठीक है, उसको मिल जाएगा। अब हमें कैसे पता चलेगा वो एक्स के पास ही जाएगा, क्योंकि देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर काउंटिंग कर रहे हैं, ठीक है, और किसी एक को देना है तो चाहे वो किसी के भी पास गया है, हमारी जो काउंटिंग होगी ना वो सही हो जाएगी। क्लियर। चलिए x plus y plus z अब नाइन है और इसका नंबर्स का आ, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसके अंदर आपके पास में जीरो से स्टार्ट होकर के कोई भी डिजिट आ जाए तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा nine plus three minus one C three minus one, there will be eleven C two, eleven into ten there will be fifty five. और बच्चे भाग करके ये आंसर लिख देंगे फिफ्टी फाइव। देखिए सिर्फ ये क्वेश्चन आता, ठीक है, तब तो आपका आंसर ये सही था फिफ्टी फाइव, लेकिन यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपसे क्वेश्चन अलग पूछा है तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पर। एक्चुअली इसमें दिक्कत क्या होगी, क्योंकि हमने ये जो नॉन जीरो नंबर्स निकाले हैं, ठीक है, तो ऐसा केस भी आएगा जब ये दोनों डिजिट्स आपके जीरो जीरो हो जाएंगे और ये पूरा नाइन इसके पास चला जाएगा और एक वन हमने इसको पहले ही दे रखा है तो ये टेन हो जाएगा, जबकि ये एक डिजिट है जिसकी वैल्यू टेन नहीं हो सकती है। क्लियर है। तो इसमें से ये एक केस आपका क्या होगा, हटेगा। कौन सा, जब y और z zero होंगे और x की वैल्यू नाइन होगी। क्लियर। तो ये वाला केस जब हटाएंगे तो आपका जो इसका टोटल आंसर आएगा वो आएगा फिफ्टी फोर। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं next question, there will be question number twenty seven. और देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में हमसे क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में आपको दिया है पहले तो एक्स वाई जेड कोई भी एक ट्रिपलेट है इंटीजर्स का, जो कि इन इक्वेशंस को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो आपको बताने हैं कि ऐसे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे इस सेट के अंदर। तो चलिए बात करते हैं, इन इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि क्या आ रही है एक्स वाई जेड, ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन जब भी आता है, ठीक है, तो आपको क्या करना होता है, इनको सॉल्व करना होता है। यहाँ पर माइनस टू एक्स को देख करके मैंने इसको टू से मल्टीप्लाई किया और इसमें ऐड कर दिया। जैसे ही इसमें ऐड किया तो टू एक्स से टू एक्स कटा, लेकिन साथ में फोर वाई से फोर वाई भी कट गया। तो देखिए हमारा काम इतना अच्छा हो गया कि ten z plus z, eleven z की वैल्यू जीरो, तो जेड तो हमेशा ही हमारा जीरो होगा, तो एक का तो काम खत्म, ठीक है, जेड ऑलवेज जीरो। जब जेड जीरो पुट करोगे किसी भी एक इक्वेशन में तीनों में से, ठीक है, तो आपको सब जगह पर सेम इक्वेशन मिलेगी, there will be x will be equal to two y. इसका मतलब ये हुआ कि एक्स और वाई में हमेशा ये रिलेशन रहेगा और जेड आपका जीरो रहेगा। अब एक्स की जगह पर टू वाई पुट कर दें और जेड जीरो पुट कर दें यहाँ पर, तो ये बन गया फिफ्टीन प्लस एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर की जगह पर वाई पुट के फॉर्मेट में पुट कर दें तो four y square plus y square, अच्छा यहाँ पर इनइक्वलिटी है, और plus z square zero will be equal to one fifty. तो हमें क्या मिल रहा है देखिए, four y square plus y square that will be five, तो इसको काट दिया, सो थ्री टाइम वाई स्क्वायर, और इसको फाइव से काटा तो थर्टी।
तो देखिए y आपके सामने इंटीजर है, ध्यान रखिएगा y क्या है, इंटीजर। तो इस इनइक्वलिटी को सेटिस्फाई करने वाले कौन कौन से इंटीजर्स होंगे आपके, y equal to plus minus two, plus minus three, plus minus four और प्लस माइनस फाइव। ठीक है, y की ये एट पॉसिबिलिटीज होगी, उनके करस्पॉन्डिंग x की भी आपके सामने एट पॉसिबिलिटीज आएगी और हर y पर एक ही x मिलेगा आपको। ठीक है, और z आपका हमेशा जीरो है, तो टोटल आपकी y की जो आठ वैल्यूज है तो उसके करस्पॉन्डिंग x की आठ वैल्यूज होगी, तो एट एट और z की एक सिंगल वैल्यू है जीरो, तो टोटल नंबर ऑफ पेयर जो बनेंगे आप लिख करके अगर देखेंगे तो आपको टोटल आठ पेयर दिखाई देंगे। जितनी y की वैल्यूज है उतने ही आपके पेयर्स होंगे। आगे बात करते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 में देखिए क्या है। 28 में आपको दिया गया है कि the probability of a man hitting a target is one by ten. किसी टारगेट को हिट करने की PROBABILITY कितनी है, one by ten. The least number of shots required so that the probability of his getting hitting the target at least once is greater than one by four. देखिए जब भी ये एटलीस्ट वंस वाले क्वेश्चन आते हैं तो एक ही तरीका अपनाना चाहिए, वन माइनस टारगेट कभी हिट नहीं हुआ और टारगेट कभी हिट नहीं हुआ तो उसकी PROBABILITY हमारे पास में कितनी हो जाएगी, नाइन बाई टेन की पावर एन। क्लियर है, नाइन बाई टेन की पावर एन, और ये किससे ग्रेटर होनी चाहिए, ये वन बाई फोर से आपकी ग्रेटर होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये आपको क्वेश्चन में दिया गया है कि ये क्या होनी चाहिए, वन बाई फोर से ग्रेटर होनी चाहिए। इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं एन की वैल्यू क्या आती है। सो वन बाई फोर को उधर लेके चले गए तो ये हो गया three by four will be greater than nine by ten की पावर एन। तो यहाँ पर जब आप एन की वैल्यू देखोगे तो आपको जो एन की जो लीस्ट वैल्यू मिलेगी वो थ्री मिलेगी, क्योंकि उसके बाद में ये जो नंबर होगा आपका जीरो पॉइंट सेवन फाइव से लेस हो जाएगा और आपका जो आंसर हो जाएगा वो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। सो, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 में देखिए क्या बोला गया है, a test consist of six multiple choice question. ठीक है ना, छह क्वेश्चन है हमारे सामने, ईच हैविंग फोर ऑल्टरनेट, चार ऑल्टरनेट जैसे आप लोगों के सामने होते हैं generally, answers of which only one is correct, then the number of ways in which a candidate answer all six question such that exactly four of them answer are correct. Exactly चार उसके पास में करेक्ट होने चाहिए। देखिए कैसे करेंगे, छह क्वेश्चन है हमारे सामने, छह में से चार को सिलेक्ट करना होगा पहले, ठीक है, और जिन चार को आपने सेलेक्ट किया है, ठीक है, वो उसमें से जो चार है आपके सामने वो एग्जैक्टली क्या है, करेक्ट है, तो उसके अंदर तो आपने जो करेक्ट ऑप्शन है वही भरा है, मीन सबके अंदर जो करेक्ट ऑप्शन, जो एक करेक्ट चॉइस है आपने उसी पे क्लिक किया है। लेकिन साथ में बाकी जो दो आपने जो गलत किए हैं उसके आप, आप, आपके सामने टोटल कितनी पॉसिबिलिटीज हो सकती है गलत करने की, वो थ्री इंटू थ्री। तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। इसको सॉल्व कर लीजिए, six into five divide by two into nine, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा three time, so fifteen into nine one thirty five और दैट इज योर आंसर। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा इसमें जो हम गलती करते हैं हम ये वाला काम नहीं करते हैं, ठीक है ना, ये भी करना है आपको साथ में। क्लियर। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। क्वेश्चन नंबर थर्टी में देखिए आपको क्या दिया है कि the number of word with the and without meaning that can be form by taking four letter at a time from the letter of the word syllabus such that two letters are distinct and two letter are alike. देखिए इसके अंदर आपको चार सेलेक्ट करने हैं जिसमें से दो आइडेंटिकल होने चाहिए और दो अलाइक होने चाहिए। सो एस एस एल एल ये आइडेंटिकल है, वाई ए और साथ में हमारे सामने है बी और एस, ये हमारे सामने कॉम्बिनेशन है। तो दो आइडेंटिकल के लिए हमें इन दोनों में से एक पेयर सेलेक्ट करना पड़ेगा, there will be two C one. इसके बाद में इन दोनों में से हमारे सामने एक ही पेयर सेलेक्ट होगा, तो एक आपको दो डिफरेंट सेलेक्ट करने के लिए ये जो पांच है ये भी एक पेयर का काम करेंगे। मान लेते हैं कि एस सेलेक्ट हुआ है तो पीछे एल बच जाएगा और एल सेलेक्ट हुआ है तो पीछे एस बच जाएगा। इसमें भी हम गलती क्या करते हैं कि जब हमारे को दो डिफरेंट करने होते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, हम इन चार में से ही करते हैं। भाई इसको कोई दिक्कत थोड़ी है, इसमें से भी तो एक एल आ सकता है। आपके सामने जो दो एल बच गए थे, क्योंकि इधर तो सिर्फ एस का दो एस का सिलेक्शन हुआ तो एल तो बचा हुआ है, तो एक एल का भी सिलेक्शन हो सकता है। ऐसा वर्ड भी तो बन सकता है हमारे सामने एस एस एल बी, इसके अंदर भी दो आइडेंटिकल और दो डिफरेंट है, ऐसा वर्ड भी बन सकता है एल एल एस बी, इसमें कोई प्रॉब्लम थोड़ी है। तो आपके पास में जब एक का ही सिलेक्शन हुआ है यहाँ से तो दूसरे वाला फिर इधर काउंट हो जाएगा। अब आपके सामने पांच है और पांच में से आपको दो ग्रुप सिलेक्ट करने हैं, फाइव सी टू। अब आपके सामने जो वर्ड बनेगा ना वो ऐसा ही बनेगा जिसमें दो आइडेंटिकल होंगे और दो डिफरेंट होंगे इस सिलेक्शन के बाद। तो इसको जब आप अरेंजमेंट करोगे तो वो आएगा आपका four factorial by two factorial. इसको सॉल्व कर लीजिए, यही आपका आंसर है। ये कैंसिल आउट, यहाँ से आएगा टेन और यहाँ से आएगा ट्वेंटी फोर, तो आपका जो आंसर होगा दैट इज टू फोर्टी. ठीक है, और यही आपका करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी का। ठीक है ना, टू फोर्टी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number thirty one. और क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में देखिए क्या दिया है हमें। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के अंदर आपको बोला गया है इन ए बॉम्बिंग अटैक, ठीक है ना, एक बॉम्ब अटैक हुआ है, there is fifty percent of chance that a bomb will hit the target. ठीक है ना, पचास परसेंट चांस है कि वो टारगेट को हिट कर जाए। At least two independent hits are required to destroy the target completely, then the minimum number of bombs that must be dropped to ensure that there is at least 99% chance of completely destroying the target. तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो ये चीज़ बोली गई है ना, there are minimum number of bombs एक सेकेंड, फिफ्टी परसेंट तो आपको दे रखा है कि हिट करने के चांस है, ठीक है, मैं फिफ्टी परसेंट ही आपके सामने हिट नहीं करने के चांस है। सो एटलीस्ट टू, इसका क्या मतलब हुआ कि P of X will be greater than और इक्वल टू टू, ठीक है ना। इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए आपके सामने, 99%, ठीक है ना, 0.99 से ज़्यादा होनी चाहिए। अब ये तो हम निकाल नहीं सकते, ठीक है ना, पी ऑफ एक्स, क्योंकि बहुत सारे चांसेज है यहाँ पर। तो अब हम कैसे करेंगे, हम इसको उल्टा करेंगे, हम इसको वन में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, P of X will be equal to zero, एक ही बार हिट ना हो, P of plus P of X will be equal to one, और इन दोनों को क्या कर देंगे सब्ट्रैक्ट, और that will be greater than और इक्वल टू zero point nine nine. इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि कितने हमें रिक्वायरमेंट है। सो चलिए इसको इधर ले गए, उसको इधर ले आए, तो one minus zero point nine nine will be zero point one one, और इसको सॉल्व किया, P of X will be equal to zero कितना हो जाएगा, देखिए एन सी जीरो, ठीक है, दोनों की PROBABILITY अगेन सेम है, ठीक है, तो यहाँ पर आएगा वन बाई टू की power zero into one by two की power n plus N C one, और यहाँ पर आएगा वन बाई टू की power one into one by two की पावर एन माइनस वन। इसको सॉल्व करते हैं, देखते हैं, यहाँ से आएगा वन प्लस यहाँ से आएगा एन और डिवाइड बाई टू की पावर एन, और ये क्या होना चाहिए, ये आपका जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है ना, zero point zero one, there will be one upon hundred, ठीक है ना। इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करते हैं, ये दोनों नंबर्स पॉजिटिव है तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो यहाँ पर, तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करोगे तो आपके सामने आएगा टू की power n will be greater than और equal to hundred into n plus one, ठीक है ना। अब देखिए ये इससे ग्रेटर कब होगा, ठीक है, तो इसमें आपको हिट एंड ट्रायल करना है, ठीक है, और मिनिमम एन निकालना है आपको कितना आएगा। तो जब आप इसमें n equal to eleven put करोगे, ठीक है, तो ये इससे ज़्यादा हो जाएगा, ये हो जाएगा वन टू डबल जीरो और इधर ये हो जाएगा आपका टू जीरो फोर एट, और इसके पहले ये नंबर क्या रहेगा आपका, इससे छोटा रहेगा। जैसे अगर मैं टेन पे बात करूं तो ये इलेवन हंड्रेड होगा, जबकि ये वन जीरो टू फोर रहेगा। तो मिनिमम जब आप ये तब आएगा जब आपके सामने एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, इलेवन हो जाएगी। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। और क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में देखिए क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में आपको बोला गया है कि the number of times all digit three will return when listing the integers from one to thousand. देखिए इसका एक सिंपल सा मीनिंग है कि आपको ये काउंट करना है, ठीक है, कि अगर आप वन से लेकर के थाउजेंड तक के सारे नंबर्स को अगर लिख रहे हो तो आपका थ्री कितनी बार आएगा। तो देखिए कैसे करेंगे, वन से लेकर थाउजेंड तक सबसे पहले सिंगल डिजिट नंबर्स के अगर, अगर हम बात करें तो एक ही नंबर होगा, that is three, ठीक है, जिसमें थ्री लिखा जाएगा। इसके बाद में अगर हम टू डिजिट नंबर्स की बात करें तो टू डिजिट नंबर्स में देखिए कितना आएगा, ठीक है, इसमें आपको दो तरीके से करने हैं, एक तो यहाँ पर और यहाँ पर, और यहाँ पर और यहाँ पर, दो केस बनाने हैं। क्यों? क्योंकि टू डिजिट नंबर है। देखिए यहाँ पर आपके सामने अगर थ्री आ जाए पहले वाले पे, ठीक है, तो यहाँ पर दस में से कोई भी नंबर आ सकता है, ठीक है ना, दस में से कोई सा भी नंबर आ सकता है, ठीक है, और आपके सामने टोटल कितने केस बन जाएंगे, टेन केसेस बन जाएंगे। और अगर यहाँ पर थ्री आ जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपके सामने टोटल कितने केस बन जाएंगे, नाइन केस बन जाएंगे। अब ये कोई ये कहेगा कि सर वो काउंट कहाँ पे हुआ जब थ्री इधर भी आ गया इधर भी आ गया, दोनों जगह पर, वो तो दूसरा वाला थ्री तो हमने काउंट ही नहीं किया, तो वो काउंट हो चुका है ऑटोमेटिकली। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर सारे डिजिट्स को काउंट किया है और जब इधर थ्री आएगा और इधर वो जो नंबर्स आएंगे जितने भी, उसके अंदर वो काउंटिंग हो चुकी है। तो टोटल आपके सामने दस प्लस नौ ऐसे टोटल नाइनटीन केसेज आ गए जिसके अंदर थ्री आएगा, ठीक है, नाइनटीन टाइम थ्री आएगा। चाहो तो आप लिख के देख लो, ठीक है, अगर किसी को कंफ्यूजन हो रहा है कि यार ये तो गलत लग रहा है, हमने और, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो थ्री था वो भी आया तो वो थ्री कहाँ चला गया, तो वो इसमें काउंटिंग हो चुकी है, इस तरीके से काउंटिंग हो जाती है। आगे बात करते हैं थ्री डिजिट्स के अंदर। थ्री डिजिट में भी आपको ऐसा ही करना है, ठीक है, इसमें तीन केस बनाने हैं, this this plus this this this, ठीक है। जब यहाँ पर थ्री होगा तो यहाँ पर दस में से कुछ भी हो सकता है, दस में से कुछ भी, तो हंड्रेड नंबर्स आएंगे जिसमें पहले डिजिट्स पे थ्री होगा ही होगा। फिर यहाँ पर जब थ्री होगा तो यहाँ पर नाइन और यहाँ पर टेन, तो नब्बे नंबर्स होंगे आपके सामने। और यहाँ पर जब थ्री होगा तो यहाँ पर आपके सामने नाइन और टेन, ऐसे भी नाइन्टी नंबर्स होंगे। अब इसके अंदर भी आपके वो एक सारे कंफ्यूजन होंगे जो ऊपर वाले में होंगे, ठीक है, तो वो काउंटिंग हो चुकी है आपकी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जब थ्री था तो वो सारे नंबर्स आप काउंट कर चुके हो, जब यहाँ पर थ्री था तो वो सारे नंबर्स काउंट कर चुके हो, तो वो केस भी आ चुके हैं जब तीनों ती, जब आपके सामने ये नंबर भी आया होगा। एक बार वो इसमें काउंट हुआ है, एक बार इसमें और एक बार इसमें, लेकिन अलग अलग हुआ है, लेकिन वो तीनों तीन आपके पास में नंबर्स काउंट हो चुके हैं। तो टोटल कितना आ गया, यहाँ से आ गया वन एटी, सॉरी वन एटी नहीं टू एटी, और यहाँ पर नाइनटीन और प्लस वन, तो टोटल थ्री हंड्रेड नंबर्स होंगे जिसके अंदर आपके सामने थ्री लिखा जाएगा, ठीक है। मीन्स वन से लेकर के थाउजेंड तक थ्री हंड्रेड टाइम आपने थ्री का यूज किया है नंबर्स को लिखने के लिए। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर thirty three. Question number thirty three में देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में आपको एक डायग्राम दिया गया है और इस डायग्राम को देख करके और आपको बताना है कि जो जगह खाली है वहां पर कितना आएगा। तो आपको देखिए यहाँ पर भी अब आपको लगेगा ये तो मेंटल एबिलिटी का क्वेश्चन क्यों दे दिया, तो मेंटल एबिलिटी पीएनसी ही होती है, ठीक है, एक्चुअल पीएनसी होती है, ठीक है। और यहाँ पर इस क्वेश्चन में देखिए हम उसको देखते हैं। सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखेंगे कि जो नंबर दिए गए हैं ना, ठीक है, उसके अंदर ये नंबर बहुत छोटा है वन, फोर और थ्री। तो जैसे हम मेंटल एबिलिटी में सोचते हैं वैसे ही ये थ्री कैसे आया होगा, तो ये इन दोनों के डिफरेंस से आया, सेवन और फोर के डिफरेंस से। तो यहाँ पर ट्वेल्व और एट का डिफरेंस फोर और यहाँ पर टू और वन का डिफरेंस वन, ठीक है, दिखाई देगा सबको। तो यहाँ पर इसका जो नंबर का जो बेस होगा उसमें कितना आएगा, five minus three, that is base.
अब दिमाग लगाते हैं पावर के अंदर। पावर में देखिए यहाँ पर आ रहा है सिक्स, यहाँ पर आ रहा है ट्वेंटी फोर और यहाँ पर आ रहा है वन। तो देखिए ट्वेंटी फोर एकदम बढ़ गया है, नंबर तो थ्री से बेस तो फोर में ही बढ़ा और नंबर बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ गया। और ऐसा तरीका तो मल्टीप्लीकेशन में ही होता है, और मल्टीप्लीकेशन में फिर कहाँ पर हुआ होगा, ठीक है, तो ये हुआ है यहाँ पर इनके फैक्टर्स के अंदर सेवन की पावर फोर और ये टू की पावर टू। इसके नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे, टू, वन प्लस वन और टू प्लस वन थ्री, सिक्स दिखाई दे रहा है, तो सिक्स है इसके अंदर नंबर ऑफ फैक्टर्स। ऐसे ही इसके अंदर एट टू क्यूब, यहाँ पर टू स्क्वायर इंटू थ्री, तो इसके अंदर नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे, थ्री इंटू टू, और इसके अंदर टोटल कितने होंगे आपके सामने नंबर ऑफ फैक्टर्स, यहाँ पर तो कितने हो गए थ्री इंटू टू सिक्स, और यहाँ पर कितने हो जाएंगे आपके सामने फोर, तो सिक्स इंटू फोर ट्वेंटी फोर आ गया। इसके अंदर भी नंबर ऑफ फैक्टर्स वन का वन, टू का अंदर वन और टू, टोटल तीन होंगे, तो वन के ऊपर तो पावर लिखो या ना लिखो एक ही बात है, बट यहाँ पर आ जाएंगे आपके सामने इसके नंबर ऑफ फैक्टर्स दो और इसके भी नंबर ऑफ फैक्टर्स दो, ठीक है ना, वन थ्री और यहाँ पर वन और फाइव, ठीक है, तो टू इंटू टू आएगा, सो that is four, तो आपका जो आंसर आएगा that is sixteen. सो जो करेक्ट आंसर होगा आपका कि इस जगह पे नंबर क्या होगा, तो इस नंबर जगह पे नंबर होगा आपका सिक्सटीन। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं question number thirty four. Question number thirty four में देखिए क्या दिया है कि the number of words with और without meaning that can be form from the all the letter of the word letter in which vowels never come together. Vowels एक साथ नहीं आने चाहिए, कोई बात नहीं, जैसे हम करते हैं टोटल माइनस जब वोवल्स एक साथ आ गए हैं, ठीक है ना, टुगेदर आ गए, टोटल कितनी बार करेंगे, कितने लेटर्स है, L E T T E R, E repeat हो गया, टी रिपीट हो गया, सो टोटल है सिक्स फैक्टोरियल डिवाइड बाई एल दो बार और एल ने टी दो बार और ई दो बार, तो ये तो टोटल माइनस जब वोवल्स एक साथ आ गए तो वो एक ही वर्ड बन जाएगा, ई ई को एक ग्रुप में बांध दिया तो अब हो गए फाइव फैक्टोरियल और साथ में एल आपके एक वर्ड रिपीट हो रहा है that is T two factorial, और ई का अरेंजमेंट क्योंकि दोनों आइडेंटिकल है तो एक ही तरीके से होगा, तो उसको आपको करने की जरूरत नहीं है। इसको सॉल्व कर लीजिए, यही आंसर है seven twenty by four minus one twenty by two. So seven twenty by four कितना आएगा, फोर से डिवाइड किया वन एटी माइनस सिक्सटी, और आपका जो करेक्ट आंसर होगा that is one twenty. आ रहा है सबको समझ में? चलिए इसी के साथ आगे करते हैं next question discuss, that is question number thirty five. और क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में देखिए आपको क्या बोला गया है कि the total number of four digit number whose greatest common divisor with 18 is 3। देखिए कैसे करेंगे, 18 के साथ में ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर 3 होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे तो लग रहा है कि 3 के मल्टीपल्स होंगे, लेकिन 3 के कौन से मल्टीपल्स होंगे, तो देखिए 3 के मल्टीपल्स के अंदर 6 भी आएगा तो इसको हटाना है, क्योंकि 6 के साथ में अगर 18 का अपन ग्रेटेस्ट इंटीजर कर दिया तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपके सामने आ, उसका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर 6 हो जाएगा, फिर 3 नहीं रहेगा, हमें 3 चाहिए। इसके अलावा 9 आएगा, ठीक है, तो 9 के अंदर आपके सामने क्या होगा, ये भी नहीं होना चाहिए। इसके साथ में आपके सामने क्या आएगा, 9 के बाद में 12 आएगा, इसको हटाना है। 12 के बाद में आपके सामने 15 आएगा, इसको रखना है, ठीक है, क्योंकि 15 का और 18 का ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर 3 ही होगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे ही 18 आएगा तो 18 का 18 के साथ में है तो इसको आपको हटाना है। तो इस तरीके से आपको ये सब हटाने हैं। तो देखिए ये तो सारे इसलिए हट जाएंगे क्योंकि हम इवन वालों को छोड़ ही देंगे, इवन वालों को काउंट ही नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन साथ में ये वाला जो केस है ना आपके सामने, खास करके जो 9 के जो मल्टीपल्स है, ठीक है ना, उनको हमें हटाने हैं, ठीक है। अगर वो आ जाते हैं 9 के वो मल्टीपल्स जो हम ऑड वाले के अंदर काउंट करेंगे, तो हम ऐसी एक सीरीज बनाएंगे वैसे जो 3 से स्टार्ट होगी। अब 3 से तो हमें करनी नहीं क्योंकि 4 डिजिट लेना है, तो 4 डिजिट के अंदर जो सबसे छोटा नंबर होगा आपका वो होगा 1002 होता है, लेकिन 2 वाला तो इवन है, वो हमें काउंट नहीं करना है, तो 1005 से हमें लेना है, ठीक है। और उसके बाद में 6 के डिफरेंस पे चलना है क्योंकि इवन वालों को छोड़ना है, क्योंकि वो तो लेने ही नहीं, सीधे से दिख लिए तो उसको कोई मतलब नहीं है। तो 6 के डिफरेंस में चलेंगे तो 1011 आएगा, क्लियर। इसके बाद में फिर आगे 6 के डिफरेंस में 1017 आएगा, ठीक है, 7 प्लस 8 प्लस 9, और ऐसी आपके सामने सीरीज चलती रहेगी और लास्ट डिजिट तक हम पहुंच जाएंगे, क्लियर है। लेकिन इसमें से हमें वो नंबर्स हटाने हैं जो 9 के मल्टीपल है, क्योंकि इसमें इवन वाले तो हमने काउंट नहीं किए, लेकिन 9 के मल्टीपल्स इसमें काउंट है। जैसे ये वाला नंबर काउंट है, ये हमें यहाँ से क्या करना है, हटाना है। तो इस तरीके से आपके सामने यहाँ पर आपको क्या करना है, दो एपी बनानी है, जिसमें एक का कॉमन डिफरेंस 6 होगा और दूसरे का जो कॉमन डिफरेंस होगा वो 18 होगा, जो 9 की जो सीरीज होगी। और दोनों को जब आप काउंट करेंगे, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स आप काउंट कर सकते हो दोनों एपीज के अंदर कितनी किस किस तरीके से क्या आएगी। तो एक के अंदर आएंगे आपके सामने जो 3 के जो मल्टीपल्स आएंगे जब काउंट करके देखेंगे 1499, और दूसरे के अंदर आपके सामने नंबर्स आएंगे 499, ठीक है। तो इसमें से इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये तो 9 के मल्टीपल्स होंगे सारे 4 डिजिट नंबर्स में, और ये 3 के ऑड मल्टीपल्स होंगे और ये 9 के ऑड मल्टीपल्स होंगे।
ठीक है, ऑड मल्टीपल्स और ये थ्री के ऑड मल्टीपल्स। तो इसमें से इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा, जो सही आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, थाउजेंड, और यही आपका क्या है, करेक्ट आंसर। क्लियर है? इसी के साथ आगे चलते हैं। तो चलिए कंप्लीट हो गया, थैंक यू वेरी मच। तो ये था आपका PERMUTATION एंड COMBINATION की GuruNEETi, GuruNEETi नंबर फोर, जिसको हमने काफ़ी अच्छी तरीके से डिस्कस करने की कोशिश की है, ठीक है। फिर भी अगर किसी को, बच्चे को किसी भी कॉन्सेप्ट के अंदर कोई भी डाउट हो, ठीक है, तो आप लोग डाउट क्लास में आके पूछ सकते हैं। And thank you very much.